हाँ जी। <clears throat> Good morning. बड़ा ही सिंपल टॉपिक जिसका रिवीजन हम करने वाले हैं और टॉपिक का नाम है मर्जर एंड एक्विजिशन। ऐसा कोई अटेम्प्ट नहीं गया आज तक कि इससे कोई क्वेश्चन आता ना हो। फॉरेक्स छोड़ दो, ठीक है, समझ में आता है, सारे टॉपिक्स छोड़ दीजिए, पर अगर आप म्यूचुअल फंड और मर्जर छोड़ रहे हैं तो आपको AFM छोड़ देना चाहिए, अगले अटेम्प्ट की तैयारी करनी चाहिए। मैं सीधी सी बात बोल रहा हूँ कि म्यूचुअल फंड और मर्जर दो ऐसे टॉपिक है जो आपको करके जाना ही जाना है, ये सिंपल टॉपिक है। और मेरे ख्याल से अगर क्लास किया हुआ है तो आपको पता है अच्छे से कि एक एग्जाम्पल करने से हमसे कम से कम 25 क्वेश्चन वैसे ही बन जाते हैं। बिल्कुल सिंपल टॉपिक है, ऐसा नहीं है कि कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जिसे याद नहीं करना पड़ेगा, हाँ है, पर यार हमें ऐसा क्यों लगता कि जो क्वेश्चन हमें रटने पड़ेंगे वही, मतलब आईसीएआई ने जिस क्वेश्चन में कॉन्सेप्चुअल मिस्टेक की होगी वही क्वेश्चन एग्जाम में आने वाले नहीं भाई, ऐसा नहीं होता। Okay sir, lecture one, merger and acquisition. Okay, अधिकतर आईसीएआई ने जो क्वेश्चन AFM के मॉड्यूल में डाला है मर्जर एंड एक्विजिशन में, वो 90% रिपीट क्वेश्चन है, और रिपीट क्वेश्चन मैं यहाँ नहीं करवाऊंगा, आप भी जानते हो। मतलब यार ऐसे क्वेश्चन जिसमें फिगर भर चेंज है उसको मैं यहाँ क्यों करवाऊँ। हालांकि मैं बता दूंगा कि ये कहाँ से है, आपके पास अगर टाइम हो तो आप कर लेना। आ, शुरू में बोर्ड नोट्स नहीं थे मेरे पास, तो आपको इसकी स्क्रीनशॉट की मदद लेनी पड़ेगी। Merger and acquisition, merger and acquisition में सर हमको पढ़ना क्या है, पढ़ना क्या था, सॉरी। एक तो भाई मर्जर पढ़ना है। मर्जर मतलब एक कंपनी दूसरी कंपनी के साथ मर्ज होती है, एक कंपनी दूसरी कंपनी को टेक ओवर करती है, तो टेक ओवर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ये सारी चीज़ें। दूसरा है डीमर्जर, और डीमर्जर का भाई साहब एक ही क्वेश्चन है, तो मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि डीमर्जर वाला क्वेश्चन कर लेना, फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड और एफएमसीजी वाला क्वेश्चन प्लीज, एक ही क्वेश्चन है। और आईसीएआई क्या कर रहा है, जिसका एक आध क्वेश्चन है ना वो उठाकर डाल देता, तो ये वाला क्वेश्चन करोगे किसी। इसके मर्जर के तो बड़े बड़े सारे क्वेश्चन है। लेवरेज्ड बाई आउट का एक ही क्वेश्चन है, और मेरे ख्याल से क्योंकि वो बहुत बड़ा क्वेश्चन है तो हो सकता है कि मैंने एग्जाम ओरिएंटेड बैच में एडिशनल क्वेश्चन में डाल रखा होगा एडवांस लेवल कॉन्सेप्ट में, पर मैं रिवीजन में ये भी कवर करूँगा, मजबूरी है।
और सर कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिसका कोई सेंस नहीं है, मतलब जो किसी भी टॉपिक से रिलेटेड नहीं है, उसको मैंने रेसिडुअल में डाल रखा है, हालांकि इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन से ज़्यादा मिले। ठीक है, अगर देखा जाए तो यार जो भी है 90% क्वेश्चन हमारे यहाँ से है मर्जर, हमको इस पर ज़्यादा फोकस। ठीक है, भगवान का नाम लेते हैं और स्टार्ट करते हैं। अ, क्योंकि मैं जैसे रिवीजन करवा रहा हूँ वैसे रिवीजन से आपका बहुत फ़ायदा होने वाला नहीं है, बस आपको चीज़ें रिवाइज हो जाएगी कि यार क्या करना है, सब कुछ पता रहेगा, बस आप पेन नहीं चला पाओगे। तो जैसे ही रिवीजन कंप्लीट होता तो प्लीज़ या फिर वीडियो को पाउस करके कम से कम क्वेश्चन पर प्रैक्टिस कर लेना, जो क्वेश्चन मैं समझाता हूँ उनको। ठीक है सर, तो मर्जर क्या होता है? मर्जर मतलब सर एक कंपनी दूसरी कंपनी को खरीद रही है। खरीदेगी कैसे सर? या तो शेयर्स के बदले में शेयर्स दिया जाएगा, या फिर यार बोलो पैसा, बोलो पैसा, पैसा बोलो, that's it. आप सीधा बोलो आपका कितना भैया, क्या है आपके कंपनी का वैल्यू, बोले इतना रुपया, ये पैसे पकड़ो, बात खत्म। This is cash deal. दो तरीके हैं, हम अपनी कंपनी के शेयर दे दे आपको शेयर्स के बदले में, this is stock deal. तो सर ज्यादातर क्वेश्चन यहीं से स्टॉक डील से, कैश डील के क्वेश्चन एक आध दो क्वेश्चन हो गए, एक आध क्वेश्चन हो गए, एक क्वेश्चन मतलब सर स्टॉक डील सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एक एग्जांपल उठा रहा है, this is most important example. ये सब शेयर एक्सचेंज रेशियो लिखा है मैंने, कॉन्सेप्चुअल समझाया था, पर स्वैप रेशियो का सिंपल सा फॉर्मूला है। ऊपर आएगी वेंडर कंपनी और नीचे आएगी परचेसिंग कंपनी। आप एक्वायरर कंपनी, एक्वायरिंग कंपनी जो बोलना है बोल दो, टारगेट कंपनी बोल देना अगर दिल कर रहा है तो। जिसको आप खरीद रहे हैं वो आएगा, उसका उस कंपनी के शेयर का वैल्यू आएगा ऊपर और नीचे आएगा परचेसिंग कंपनी के शेयर का वैल्यू। याद रखना बैंकिंग, बैंक का मर्जर वाला एक क्वेश्चन है जिसमें हम उल्टा लेते हैं और क्यों लेते हैं और कौन से इसमें लेते हैं वो मैं आपको वहां समझा दूं। बाकी नॉर्मल टारगेट कंपनी ऊपर लिखते हो, परचेसिंग कंपनी नीचे लिखते हो। तो एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि दिख रहा होगा, थोड़ा सा मैनेज करना पड़ेगा आपको, बाकी आपकी कॉपी में तो लिखा हुआ है ऑलरेडी। तो दो कंपनी है भाई, ए लिमिटेड, बी लिमिटेड, और ए लिमिटेड टेक ओवर करना चाहती है किसको, बी लिमिटेड। ठीक है, ये स्क्रीनशॉट थोड़े से ही टाइम के लिए है, बड़ी मुश्किल से दस मिनट होगा, दस मिनट भी नहीं लगेगा सर। हाँ, दस मिनट, दस मिनट के वीडियो तक ये स्क्रीनशॉट खत्म हो जाएगा, फिर हमारा रेगुलर बोर्ड नोट्स मिल जाएगा। तो सर नंबर ऑफ शेयर्स इसके कितने हैं, दस हज़ार और दो हज़ार। ये एग्जाम्पल ब्रह्मास्त्र है, इसको करोगे तो बहुत सारे एग्जाम, बहुत सारे क्वेश्चंस आपसे ऑटोमेटिकली। मैं थोड़ा स्लो चलूंगा इस एग्जाम्पल में। तो सर दस हज़ार शेयर्स है परचेसिंग कंपनी के और वेंडर कंपनी के हैं दो हज़ार शेयर्स, पेड अप वैल्यू या फेस वैल्यू दिया हुआ है, इसका सौ रुपये, उसका है दस रुपये।
सर ये कैसे पता लग रहा है कि ये इस ये वेंडर कंपनी है, टारगेट कंपनी है, लिखा हुआ है। सर नहीं लिखा होता तो क्या नंबर ऑफ शेयर्स देख के पहचान सकते थे? कुछ भी बात मत करो यार। क्या इसके नंबर ऑफ शेयर्स ज्यादा नहीं हो सकते? हो सकते। क्या छोटी कंपनी बड़ी कंपनी को एक्वायर नहीं कर सकती? कर सकती है। किसी बच्चे का क्वेश्चन आया था सर उसके कंपनी के नंबर ऑफ शेयर ज्यादा है तो हम उसको कैसे टारगेट कंपनी समझते थे? क्यों नहीं समझ सकते? ठीक है सर, तो अब यार नंबर ऑफ शेयर से पेड अप वैल्यू को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो जो आता है उसका नाम रहता है इक्विटी शेयर कैपिटल। साथ में इस कंपनी में रिजर्व भी है, तो इक्विटी शेयर कैपिटल और इन दोनों को अगर प्लस कर दे तो ये जो 12 लाख आएगा इसको बोला जाता है नेटवर्थ। उसके बाद अर्निंग आफ्टर टैक्स दोनों ही कंपनी का दिया हुआ है। अब सवाल यह है कि अगर अर्निंग आफ्टर टैक्स दिया है, नंबर ऑफ शेयर्स दिया है, तो क्या इससे ईपीएस निकल सकता है? मान के चलते हम हमेशा के प्रेफरेंस शेयर कैपिटल पिक्चर में नहीं है, तो सर ईपीएस निकल गया। इसका ईपीएस आया 15 और इसका 16,000 डिवाइडेड बाय 2000, इसका ईपीएस आ गया 8 रुपए। एमपीएस दिया हुआ है, एमपीएस दिया है, कितना दिया है इसका 150 और इसका 32। तो क्या प्राइस अर्निंग रेशियो निकाल सकते हैं? हाँ sir, MPS divided by EPS. मैं फॉर्मूले नहीं लिखा रहा हूँ, बिल्कुल सिंपल वाले फॉर्मूले हैं। तो सर प्राइस अर्निंग रेशियो है 10 टाइम्स और इसका कितना है 4 टाइम्स। ठीक है, नेटवर्थ तो मैं पहले ही निकाल चुका था। अब एक बात समझना, बुक वैल्यू पर शेयर क्या होता है? तो भाई साहब ऐसा है कि टोटल नेटवर्थ को डिवाइड करते हैं नंबर ऑफ शेयर से, तो वो आता है बुक वैल्यू पर शेयर। याद रखना फेस वैल्यू पर शेयर अलग होता है, पेडअप वैल्यू पर शेयर अलग होता है और बुक वैल्यू पर शेयर अलग होता है। तो सर ठीक है, ये आ गया बुक वैल्यू पर शेयर। ठीक है, आपको स्वैप रेशियो निकालना है किस बेसिस पे? On the basis of MPS, on the basis of EPS, on the basis of book value per share. और जब आप निकाल लोगे स्वैप रेशियो इसके हिसाब से, इसके हिसाब से, इसके हिसाब से, तो इनको वेटेड एवरेज करके फाइनल स्वैप रेशियो निकल जाए। बोला है क्वेश्चन में कि भाई आप एक ही को बेस मत लेना, तीनों चीजों को बेस लेना। अब यार एमपीएस के बेसिस पे कैसे स्वैप रेशियो निकालोगे? तो सिंपल सी बात है, मैंने क्या बताया, ऊपर हमेशा वेंडर कंपनी, ये वेंडर कंपनी का ईपीएस है और ये परचेसिंग कंपनी का ईपीएस है, तो यह जाएगा 32 डिवाइडेड बाय 150। ओके, 32 डिवाइडेड बाय 150, तो सर ये आ गया point two one three is to one. कुछ वन इस टू जनरली ये लिखा जाता है, एक शेयर के बदले में इश्यू करेंगे हम point two one three shares. ऐसी ईपीएस के बेसिस पे, ऐसी बुक वैल्यू पर शेयर के बेसिस पे सबसे पहला काम है स्वैप रेशियो निकालना। हमने स्वैप रेशियो, स्वैप रेशियो एमपीएस के बेसिस पे, ईपीएस के बेसिस पर, बुक वैल्यू पर शेयर के बेसिस पर, और फिर तीनों का वेटेड एवरेज किया तो स्वैप रेशियो आ गया point three is to one. यहाँ तक तो मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत। Okay sir.
अब आगे क्या बोल रहा है, number of shares to be issued, point final तीनों का मिलाकर कितना आया था, point three is to one. इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ सामने वाली कंपनी के एक शेयर के बदले में हम इश्यू करेंगे पॉइंट थ्री शेयर। ठीक है, ठीक है सर। और यार सामने वाली कंपनी बोले नंबर ऑफ शेयर्स हम कितना इश्यू करेंगे ये बताओ, एक के बदले में पॉइंट थ्री नहीं, टोटल कितने शेयर इश्यू, भाई टोटल इस कंपनी में नंबर ऑफ शेयर्स कितने, दो हजार, तो दो हजार इंटू पॉइंट थ्री कितना होता है, छह सौ। सर इसके लिए कैलकुलेटर लगता है, हाँ जी मुझे लगता है छह सौ शेयर्स इश्यू। तो पहला तो नंबर ऑफ शेयर्स कितना इश्यू करेंगे, कोई दिक्कत है? तो ए लिमिटेड के बाद मर्जर के बाद कितने, ए लिमिटेड के पास मर्जर के बाद कितने शेयर्स हो जाएँगे सर, दस हजार शेयर्स तो पहले से थे और छह सौ शेयर्स और हो जाएँगे, तो टोटल दस हजार छह सौ शेयर्स। कोई दिक्कत है क्या? पॉइंट नंबर टू में बोला calculate post merger EPS. Post merger EPS कैसे निकाल, भाई देखो अर्निंग कितना है, तो अर्निंग आफ्टर टैक्स है हमारा है एक लाख पचास, और उस वो वाली कंपनी की अर्निंग भी तो हमारी हो गई, तो सोलह हजार भी हमारा हो गया। इट मीन्स मर्जर के बाद हमारी टोटल मिलाकर अर्निंग एक लाख पचास हजार प्लस सोलह हजार, इसको बोलते हैं कंबाइन अर्निंग। और मर्जर के बाद टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, दस हजार छह सौ। तो कंबाइन अर्निंग को डिवाइडेड बाय करोगे किससे, total number of shares after merger, तो वो जो आएगा उसका नाम है पोस्ट मर्जर ई। यहाँ हमने निकाला होगा पोस्ट मर्जर। तो सबसे पहले number of shares to be issued निकाला, अब अर्निंग को ऐड कर दिया, डिवाइडेड बाय ये कर दिया, तो ये आ गया fifteen point six six merger के बाद का ही। ठीक है, कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं। पॉइंट नंबर टू भी हो गया। मैंने कहा इस, इस एग्जांपल में मैं थोड़ा स्लो चलूंगा क्योंकि कॉन्सेप्ट तो यही है बेटे, कॉन्सेप्ट अच्छे से कर लो, दिक्कत नहीं। अब यार बोलो इम्पैक्ट बताइए ईपीएस में, मतलब, मतलब कि मर्जर से पहले हम जो कमाते थे, मर्जर के बाद वो कमाई पर शेयर बढ़ रहा है कि कम हो रहा है। इट मीन्स इम्पैक्ट बताना है ईपीएस। अब ध्यान से देखो हम क्या लिख रहे हैं, हम लिख रहे हैं इम्पैक्ट ऑन ईपीएस। मर्जर से पहले, पहले किसकी कंपनी की बात कर लेते, ए लिमिटेड। मर्जर से पहले ईपीएस कितना था, पंद्रह, मर्जर के बाद हो गया fifteen point seven seven, already निकाला है। तो सर यहाँ ईपीएस इंक्रीज हो रहा है छियासठ पैसे। इसको ठीक है, एक्रीशन भी बोलते हैं, ठीक है, बढ़ा मतलब एक्रीशन, पॉइंट छियासठ पैसे से एक्रीशन। और सर बी लिमिटेड का ईपीएस पहले था आठ रुपए सर, लेकिन अब तो उनका पंद्रह रुपए छियासठ पैसे हो गया। सुनो ना भाई, सुनो सुनो, पर ये पंद्रह रुपए छियासठ पैसे के लिए, अब ध्यान से समझना मेरी बात को सर, ये कितने शेयर पे ईपीएस था? एक शेयर पर मर्जर के बाद ये एक शेयर के बदले में हमको जो मिला ना वो पॉइंट थ्री शेयर ही तो मिला। It means मैं क्या कहना चाहता हूँ, इसको बोलते हैं equivalent EPS. Please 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 यहां फोकस करना। आप इसका कंपैरिजन पंद्रह रुपए छियासठ पैसे के साथ कर ही नहीं सकते, क्योंकि ये तो पूरे एक शेयर पे था, उस समय हमारे पास एक शेयर था, और जब मर्जर हुआ तो हमने एक शेयर दिया तो बदले में हमें पॉइंट थ्री शेयर्स मिला है। तो फिर हम पंद्रह रुपए छियासठ पैसे पे पूरा अधिकार नहीं है हमारा, उसका पॉइंट थ्री ही अधिकार है। It means merger के बाद उस एक पॉइंट थ्री शेयर पर ईपीएस है फोर पॉइंट, आपको इक्वल करना पड़ेगा भाई। आप चाहो तो इसको कर लीजिए, चाहो तो इसको कर लीजिए, आपकी मर्जी। एक क्वेश्चन में आईसीएआई ने ऐसे किया, 99% क्वेश्चन में आईसीएआई से। तो दूसरा अल्टरनेटिव क्या हो सकता था भाई, आप चाहो तो इधर कर लेना, खैर वो मैं नहीं समझा था, जो इंस्टीट्यूट किया वो करवाऊं ज्यादा अच्छा। ओके सर, इक्विवेलेंट ईपीएस कैसे निकालते हैं? जो भी पोस्ट मर्जर ईपीएस है उसको मल्टीप्लाई कर देना आप स्वैप रेशो। तो यहाँ ईपीएस पहले था आठ, अब है four point six nine eight, answer आ गया थ्री पॉइंट थ्री जीरो टू। ये डिक्रीज, ये डाइल्यूशन इन ईपीएस हो जाएगा, पूछता है ये। ओके, तो equivalent EPS of vendor company कैसे निकालते? Post merger EPS into swap ratio. Impact on earning बोलेगा इस बार, ईपीएस नहीं बोला, बोले टोटल अर्निंग पर क्या इंपैक्ट पड़ रहा है ये बताइए, तो कोई दिक्कत की बात नहीं। ए लिमिटेड का पहले कितना था? एक लाख पचास हजार, और अब उसके नंबर ऑफ शेयर्स दस हजार थे, एक शेयर पे पंद्रह रुपए छह पैसे, तो ये सिक्सटी सिक्स हंड्रेड इंक्रीज हो रहा। और वेंडर कंपनी का अर्निंग कितना था? सोलह हजार, और अब कितने शेयर्स सर? अब छह सौ shares into point six six. Sir ये कैसे किया? आप तो बोल रहे हैं कि इक्विवेलेंट लेना चाहिए। भाई साहब इतने तो आप समझदार हो, ये ऐसे हुआ होगा। सामने वाली कंपनी में शेयर्स कितने थे? दो हजार, इंटू क्या किया पॉइंट थ्री, इंटू क्या किया fifteen point six six, ultimately उसका इफेक्ट तो आ गया। ओके, तो अगर मेरी बात समझा, अगर ईपीएस में इंक्रीज डिक्रीज बोलेगा तो पर शेयर निकालना पड़ेगा, पर अगर अर्निंग्स में बोलेगा तो आपको टोटल में निकालना पड़ेगा, वो देखना पड़ेगा कि क्वेश्चन पूछा क्या जा रहा है। हालांकि क्वेश्चन करेंगे तब बात समझ में। ओके।
तो यहाँ तक समझने वाली बात थी आपकी, वो मैं आपको समझा चुका हूँ। कहाँ तक हो चुका है हमारा इम्पैक्ट ऑन ईपीएस हो चुका है। इसके अलावा पॉइंट नंबर फोर लिखा है calculate post merger MPS, merger के बाद का एमपीएस। और एमपीएस निकालने के लिए हमको क्या चाहिए? Price earning ratio. बोले प्राइस अर्निंग रेशियो रहेगा बारह, ट्वेल्व टाइम्स दे दिया कि मर्जर के बाद प्राइस, पोस्ट मर्जर ईपीएस मालूम है क्या? यस। और उसको मल्टीप्लाई किससे कर देंगे? बारह से, तो क्या पोस्ट मर्जर एमपीएस निकल जाएगा? अब मैं पीछे नहीं जाऊंगा। तो पोस्ट मर्जर ईपीएस निकला हुआ है, उसको मल्टीप्लाई कर दिया है ट्वेल्व से, तो यहां आ गया पोस्ट मर्जर एमपीएस कि मर्जर के बाद मार्केट प्राइस ये सर। हम्म, अगर post merger price earning ratio नहीं दिया रहता, पोस्ट मर्जर सुनना ध्यान से, अगर post merger price earning ratio नहीं दिया होता और हमसे बोलता कि भाई पोस्ट मर्जर एमपीएस निकालिए, निकालते कैसे? ये तो यूज कर लेते, पर post merger price earning ratio कहां से लेके आते? तो बेटे जो परचेसिंग कंपनी का मर्जर से पहले का प्राइस अर्निंग रेशियो है हम उसी को यूज कर लेते। यही बात मैंने नोट में लिखा रखा है। अगर post merger price earning ratio नहीं दिया होगा तो फिर हम प्राइस अर्निंग रेशियो किसका, परचेसिंग कंपनी का यूज कर लेंगे, जो प्राइस अर्निंग रेशियो मर्जर से पहले था। कॉन्सेप्चुअल गलत है, लॉजिकली गलत है, पर आपको ऐसे ही करना। अब पूछा क्या है एमपीएस, तो एमपीएस में कुछ है नहीं है, यहाँ एक सौ पचास और यहाँ one eighty seven point nine two, तो सर ये आ गया thirty seven point nine two increase, और यहाँ थर्टी टू था और इसको भी आपको क्या करना पड़ेगा, इक्विवेलेंट, तो ये आ गया, यहाँ भी इंक्रीज हो रहा है ट्वेंटी फोर पॉइंट थ्री एट। तो अगर एमपीएस के हिसाब से देखूं, वेल्थ के हिसाब से देखूं, तो क्या ए लिमिटेड को मर्जर कर लेना चाहिए? हाँ जी, क्योंकि उनका मार्केट प्राइस बढ़ रहा है शेयर का। क्या बी लिमिटेड को भी कर लेना चाहिए? यस, क्योंकि उसका भी मार्केट प्राइस बढ़ रहा है। ठीक है। Market value after merger, market value कैसे निकाला जाता है? मार्केट कैप, तो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितना हो गया? दस हजार छह सौ, और एमपीएस आफ्टर मर्जर मालूम है, तो ये आ गया total market cap after merger. Simple है, ऐसे ही पूछ लिया था। ये इन फॉर्मूले को क्या रटने की जरूरत है, सवाल ही पैदा नहीं होता यार, कॉमन सेंस यूज करो। इसको याद कैसे करोगे, कर ही नहीं सकता कोई भी। और अगर सर हम याद कर लेते तो आप भगवान, फिर तो आप रटने में एक्सपर्ट, फिर तो आपका रैंक कोई रोक नहीं सकता। खैर मैं रटने में ज़्यादा विश्वास नहीं।
सर इंपैक्ट अब एमपीएस पे नहीं बोला है, मार्केट वैल्यू पे बोला। सर हमें पता कैसे लगेगा, बताएगा ना यार क्वेश्चन की इंपैक्ट किस पे निकालना। इंपैक्ट का मतलब इंक्रीज हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है। तो sir market cap before merger, market cap before merger ये था, और मार्केट कैप सिर्फ ए लिमिटेड के शेयर होल्डर की बात कर रहा हूं सर, उसके तो दस हजार शेयर थे या मार्केट, मतलब सर हमको एमपीएस से मल्टीप्लाई करना है बस, और कुछ नहीं करना। अब यहाँ बेकार की बात ये बोल सकते बच्चे सर इक्विवेलेंट लेना, तो इक्विवेलेंट ले लो, मतलब आप यहाँ दो हजार ले लीजिए इनटू और इक्विवेलेंट एमपीएस निकला होगा आपका, यस सर 56.38, तो यहाँ 56.38 से मल्टीप्लाई कर लीजिए। आप कैसे भी घुमाइए क्या फर्क पड़ रहा है, आंसर तो इतना ही आएगा, ठीक है। अब एक क्वेश्चन में पूछा गया है, ये पूछता है अक्सर, बोलता ऐसा स्वैप रेशो निकालिए, पूछता है, प्लीज ध्यान दो के खत्म होने वाला कॉन्सेप्ट। सर कॉन्सेप्ट में आपने 20 मिनट लगा दिया, हाँ। ऐसा स्वैप रेशो निकालिए जिसमें मर्जर से पहले का ईपीएस, ए लिमिटेड का मर्जर से पहले का ईपीएस और मर्जर के बाद का ईपीएस सेम होना चाहिए, मतलब कोई लॉस नहीं होना चाहिए। स्वैप हम सामने वाली कंपनी को इतने शेयर्स दे कि हमारे ईपीएस में कोई कमी ना आए, पहले जितना कमा रहे थे आगे भी उतना, ठीक है। तो हम रेशियो बनाने की, मर्जर से पहले ईपीएस कितना था, पंद्रह, हाँ बोलो, तो मर्जर के बाद का ईपीएस भी कितना आएगा, पंद्रह। और वो क्या, हम क्या बोल रहे हैं, स्वैप रेशियो क्या होना चाहिए, स्वैप रेशियो ये होना चाहिए कि मर्जर के बाद का भी ईपीएस कितना है, पंद्रह। मैं इक्वेशन बना के की कोशिश कर रहा हूं, अब मैं यहाँ इक्वेशन बना रहा हूं। सर कंबाइन अर्निंग, मर्जर के बाद का ईपीएस तो हमको मालूम है पंद्रह, तो कंबाइन अर्निंग, ये परचेसिंग कंपनी के शेयर्स, ये वेंडर कंपनी के शेयर्स, और इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा पॉइंट थ्री से, हालांकि वही तो हमको निकालना कि क्या, तो यहां मैंने एक्स ले लिया। एक्स क्या है, एक्स है स्वैप रेशियो बस, और एक्स का वैल्यू निकाल लिया, और एक्स का वैल्यू आ गया point three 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 is to one. मतलब यार अगर ए लिमिटेड एक शेयर के बदले में point five three three shares दे, तो मर्जर से पहले का ईपीएस और मर्जर के बाद का ईपीएस कितना ही रहेगा, कितना पहले जितना था पंद्रह रुपए जो भी हो, ठीक है सर। हालांकि इसका अल्टरनेटिव है, जब भी ऐसा बोलेगा, जब भी ये बोलेगा कि यार आपके मर्जर से पहले का ईपीएस और मर्जर के बाद का ईपीएस सेम होना चाहिए, तो आप ईपीएस के बेसिस पर EPS of vendor company divided by EPS of purchasing company, answer यही आएगा, एक्स लगाने की जरूरत नहीं है, point five three three is to one. Okay, तो मैंने कहा कि अल्टरनेटिव आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते।
ए लिमिटेड का मर्जर से पहले का ईपीएस और मर्जर के बाद का ईपीएस एक जैसा होना चाहिए। अब क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि यार स्वैप रेशो ऐसा निकालो कि बी लिमिटेड का मर्जर के पहले का ईपीएस और मर्जर के बाद का ईपीएस, अब की बार किसका पूछ रहा है, बोले बी लिमिटेड का मर्जर के पहले का ईपीएस कितना था 8, तो मर्जर के बाद भी ईपीएस 8 ही होना चाहिए, हालाँकि उसको मुझे इक्विवेलेंट ईपीएस निकालना पड़ेगा, मतलब वही कंबाइन अर्निंग होगी, वही नंबर ऑफ शेयर्स हो गए। तो ये क्या आ गया सर, ये आ गया पोस्ट मर्जर ईपीएस। पर याद रखना हम इक्विवेलेंट निकालते हैं, यहाँ हमें स्वैप रेशो से और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब काम होगा, आंसर उतना ही निकलेगा। It means alternative आप ऐसा कर सकते हो। It means मैं क्या कहना चाहता हूँ, मैं ये कहना चाहता हूँ भाई कि जब भी बोलेगा कि ईपीएस परचेसिंग कंपनी का या वेंडर कंपनी का, मर्जर से पहले जो था मर्जर के बाद भी वही होना चाहिए, उनको अर्निंग में लॉस नहीं होना चाहिए, तो आपको ईपीएस, अ, जो स्वैप रेशो है वो ईपीएस के बेसिस पे निकालना है। और स्वैप रेशो का formula EPS of vendor company divided by EPS of purchasing, that's it. और आगे कुछ समझाने वाली बात नहीं होगी, पूरी उम्मीद। ओके, तो भगवान का नाम लेते हैं और यूनिक क्वेश्चन करवाऊंगा। सबसे पहले स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 3। अ, क्वेश्चन नंबर 3 मुझे अच्छा लगा था और क्वेश्चन नंबर 3 एग्जाम में आया हुआ है, <coughs> करना पड़ेगा, ठीक है। पढ़े सर? यस। देखा, ABC limited is a company operating in software industry. ABC और किसको एक्वायर करने का सोच रहे हैं सर? एक्स वाई जेड को एक्वायर। एबीसी हो गई purchasing company, X Y Z हो गई वेंडर। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं। अर्निंग आफ्टर टैक्स दिया है, कभी भी ना यार ये वाली इंफॉर्मेशन ना यहाँ वर्किंग में लिखते लिख लिखने की कोशिश सर। नौ लाख दो लाख चालीस, नौ लाख दो लाख चालीस सर, कॉपी पेस्ट कर लो। क्या नंबर ऑफ शेयर्स मालूम है? यस। अगर आपको अर्निंग आफ्टर टैक्स मालूम है, नंबर ऑफ शेयर्स मालूम है, तो क्या निकल जाएगा? ईपीएस। ओके सर, ईपीएस निकाल लिया। क्या प्राइस अर्निंग रेशियो दिया हुआ है? यस। मल्टीप्लाई करके क्या निकल जाएगा? एमपीएस। यहाँ तो कोई दिक्कत है क्या? अब पढ़ो, इस पॉइंट में बच्चों को दिक्कत है। देखा, ABC is planning to offer a premium. ABC सामने वाली कंपनी को खरीदने का सोच रहे और बोले ऑफर इस तरह से दिया जाएगा कि जो उनका मार्केट प्राइस है एक्स वाई जेड का, सर चालीस रुपए। तो बोले उससे हम पच्चीस परसेंट ज्यादा देंगे भाई, सामने वाली कंपनी को हम पहचान गए, इसमें बहुत कुछ है, मार्केट में भले ही चालीस रुपए चल रहा है, लेकिन सुनो ना यार, हमको मालूम है आप में दम है, हम आपको ज्यादा पैसे देने को तैयार है, हम आपके एक एक शेयर पर पचास रुपए देने को तैयार है। It means सामने वाली कंपनी का शेयर का प्राइस कितना है हमारी नजरों से, एक्चुअल में तो चालीस है, पर उसकी सही वैल्यू हम जानते हैं वो है पचास रुपए, तो हम पचास रुपए देने को तैयार। ठीक है भाई, तो बताइए स्वैप रेशियो क्या होगा और नंबर ऑफ शेयर्स कितने आएंगे। देखो देखो अगर मैं कॉमन सेंस लगाऊं, मुझे स्वैप रेशियो का फॉर्मूला नहीं पता, मैं कॉमन सेंस लगाता हूं, तो कॉमन सेंस ऐसे लगाऊंगा यार, सुन लो ये काम आएगा यार, सामने वाली कंपनी में शेयर्स कितने हैं, बोले साठ हजार, और हम कितना एक शेयर पे कितना देने को तैयार है, पचास रुपए, एक शेयर पे हम पचास रुपए देने को तैयार हैं, है ना। ओके, तो ये सामने वाली कंपनी की वैल्यू आ गई और डिवाइडेड बाय हम अपनी कंपनी का शेयर, नंबर ऑफ शेयर्स कितने दे रहे हैं, सामने वाली कंपनी का वैल्यू हो जाएगा ना साठ हजार इंटू पचास, तो सर ये आ गया तीस लाख है शायद। सर सामने वाली कंपनी की वैल्यू हमारी नजरों में तीस लाख है, ठीक है, तीस लाख हो गया भैया, आपकी वैल्यू कितनी है तीस लाख। अब हम शेयर इश्यू कर रहे हैं और हमारी कंपनी का शेयर का प्राइस कितना है एटी फोर, तो हम एटी फोर में शेयर इश्यू करेंगे। तो देखते हैं नंबर ऑफ शेयर्स, तो सर तीस लाख डिवाइडेड बाय एटी फोर, तो ये आएगा three five seven one four. बात समझ, कॉन्सेप्चुअल वही है, लेकिन दिक्कत क्या है, पहले नंबर पे उसने स्वैप रेशियो मांगा, तो स्वैप रेशियो किस बेसिस पर, एमपीएस के बेसिस पर। पर याद रखना कि हमको चालीस नहीं लेना है, हमारी नजरों में उस कंपनी का वैल्यू है पचास डिवाइडेड बाय एटी फोर, तो स्वैप रेशियो आ गया पॉइंट सिक्स जीरो, पचास divided by eighty four point five nine है, तो इन्होंने सिक्स जीरो ले रखा। उस राउंडेड ऑफ की वजह से छत्तीस हजार शेयर्स आ रहा है, जबकि अगर मैं राउंडेड ऑफ ना करूं, जो स्वैप रेशो निकला है उसी को मैं मल्टीप्लाई कर दूं साठ हजार से, तो आंसर आएगा three five seven one four. और ऐसे भी आंसर आ रहा था तीस लाख divided by eighty four, three five seven one four. तो आपको राउंडेड ऑफ की वजह से, और आपको करना ही पड़ेगा, स्वैप रेशो ऐसे ही नहीं। बात समझ में आ रहा है सर? सर काम की बात बोलो ना यार, काम की बात यह है भाई कि जब क्वेश्चन में ही लिखा है कि सामने वाली कंपनी की वैल्यू हम चालीस ना मान के हम पचास मानेंगे, तो स्वैप रेशो आपको उसी के हिसाब से निकालना। राउंडेड ऑफ किया तो पॉइंट सिक्स। अब नंबर ऑफ शेयर्स कितना इश्यू करेंगे सर, साठ हजार इंटू पॉइंट सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे तो नंबर ऑफ शेयर्स आ जाएगा छत्तीस हजार, कोई दिक्कत नहीं है। यस, उसके बाद क्या मांगा है, सर उसके बाद न्यू ईपीएस मांगा है, मतलब पोस्ट मर्जर सर दोनों की कंबाइंड अर्निंग ऐड कर देंगे और एक लाख पचास हज़ार प्लस छत्तीस हज़ार, इसमें कुछ था ही नहीं दम, ये आ गया। इम्पैक्ट ऑन ईपीएस वो भी निकल जाएगा, इम्पैक्ट ऑन ईपीएस में ज़्यादा दिक्कत नहीं होनी, बस यहाँ याद रखना, यहाँ इक्विवेलेंट ईपीएस निकाल। ओके, तो मेरे ख्याल से इसमें भी दिक्कत नहीं है। मार्केट प्राइस निकालना है, प्राइस अर्निंग रेशियो आपको पुराना वाला 14 ही यूज करना पड़ेगा, तो वो भी निकाल लोगे। इन चीज़ों पे मैं ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करूँ। अब आगे बोल रहा कि मान लो प्राइस अर्निंग रेशियो 12 होता, 12 होता तो बताइए इम्पैक्ट बताइए, तो फिर हमको प्राइस अर्निंग रेशियो 12 लेके न्यू मार्केट प्राइस निकालते और फिर इम्पैक्ट निकाल लेते। और यहाँ क्या हो रहा है, इसको लॉस हो रहा है और यहाँ गेन हो रहा है, और यही हमको कमेंट में लिखना पड़ता कि इसको लॉस हो रहा है, इसको गेन हो रहा है। ओके, अच्छा क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 4 पे आए। ये सर क्वेश्चन नंबर 4, ये भी अच्छा क्वेश्चन। इट मीन्स मैं आपको यूनिक क्वेश्चन करवा रहा हूँ, यूनिक अच्छे क्वेश्चन मर्जर के। Sir B limited, B limited wants to acquire S limited. ठीक है सर, बी लिमिटेड हो गया परचेसिंग कंपनी और एस लिमिटेड है वेंडर कंपनी या टारगेट कंपनी। स्वैप रेशियो दे रखा टू इस टू थ्री, मतलब टू बाई थ्री, फ्रैक्शन तो नहीं है, टू बाई थ्री मतलब पॉइंट सिक्स सिक्स सेवन, मतलब टू बाई थ्री ले लेंगे भैया, क्यों रहा चक्कर में पड़े। ओके, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिया, नंबर ऑफ शेयर्स दिया तो ईपीएस निकाल दिया, प्राइस अर्निंग रेशियो है तो मार्केट प्राइस भी सब कुछ निकाल कर दे दिया। Number of shares to be issued by B limited, number of shares तो सामने वाली कंपनी में नंबर ऑफ शेयर्स कितने, एक लाख अस्सी हज़ार इंटू टू बाई थ्री, तो एक लाख बीस हज़ार आ गया, सिंपल है इसमें। ईपीएस पोस्ट मर्जर ईपीएस तो सर दोनों को ऐड करोगे, ठीक है सर, पोस्ट मर्जर ईपीएस में भी हमको कोई दिक्कत नहीं होनी। इक्विवेलेंट ईपीएस निकालिए और कैलकुलेट पर शेयर गेन और लॉस सिर्फ और सिर्फ एस लिमिटेड का, या एस लिमिटेड का इक्विवेलेंट ईपीएस निकालिए और सिर्फ इसी का गेन या लॉस निकालिए, तो इजी है। जो पोस्ट मर्जर ईपीएस आया था 3.54 इंटू टू बाई थ्री इक्विवेलेंट ईपीएस आ गया, और मर्जर से पहले का ईपीएस कितना था, दो रुपये पचास पैसे, किधर निकला सर, यही है शायद दो रुपये पचास, तो देखा तो हमको लॉस हो रहा है सामने वाली कंपनी, ये भी होगा ये भी। आगे बढ़े, point number 4, yes, what is the expected market price per share, ठीक है, एमपीएस निकाल रहा है, अगर price earning ratio remain change तो सर 3.54 इंटू 10 35.40 हो जाएगा। मेरे ख्याल से ये भी दिक्कत नहीं है, 35.40।
मार्केट वैल्यू निकालना है मर्ज फर्म का मार्केट वैल्यू तो number of shares post merger, ठीक है, ये भी हो जाएगा सर। जो मैंने करवाया है इस क्वेश्चन को वो सिर्फ एक ही पॉइंट के लिए करवा रहा हूँ, पॉइंट नंबर सिक्स। पॉइंट नंबर सिक्स के लिए बात करें, यस सर, पढ़ते। देखा after the announcement of merger, बेटे इस पॉइंट को अच्छे से करना, ये पॉइंट अच्छा है। After the announcement of merger price of shares rose by ten percent on BSE. बोले प्राइस बढ़ जाएगा भाई, मर्जर के बाद प्राइस बढ़ जाएगा, दस परसेंट से बढ़। ओके, प्राइस किसका? एस लिमिटेड का प्राइस दस परसेंट से बढ़ जाएगा। एस लिमिटेड का प्राइस कितना है? प्राइस है सत्रह रुपये पचास पैसे। जैसे ही मर्जर का अनाउंसमेंट हुआ शेयर का प्राइस बढ़ गया, पता नहीं डिमांड बढ़ गई होगी, बोले अच्छी कंपनी के साथ मर्ज हो रही है, बोले प्राइस बढ़ के हो जाएगा उन्नीस रुपये पच्चीस। अभी मर्जर हुआ नहीं है, मर्जर का अनाउंसमेंट हुआ है। मर्जर का अनाउंसमेंट होते ही उन्नीस रुपया पच्चीस पैसे हो गए आपके शेयर का प्राइस। मजा आ गया एस लिमिटेड के शेयर को, मजा आ गया। अब एस लिमिटेड का शेयर क्या, शेयर होल्डर क्या सोच रहे हैं, उन्नीस रुपया पच्चीस पैसे में शेयर बिक सकता है। तो बोले आपके पास भैया दस हजार शेयर्स है, ठीक है, और अगर आप उन शेयर्स को बेच दो आज मार्केट में तो आप फोर्टीन परसेंट की कमाई कर सकते। हमने कहा अगर नहीं बेचेंगे, नहीं बेचेंगे तो बोले आपको ईपीएस मिलेगा, सामने वाली कंपनी के साथ मर्ज हो जाओगे और मर्ज हो जाओगे तो आपको ईपीएस कितना मिलेगा, आपको मिलेगा दो रुपए छत्तीस पैसे। It means दो ऑप्शन है। कितना था शेयर का प्राइस? तो शेयर का प्राइस था उन्नीस रुपया पच्चीस पैसे का शेयर बेचिए और फोर्टीन परसेंट कमाइए, या तो उन्नीस रुपया पच्चीस पैसे लगे रहने दो यार, बदले में उस शेयर के बदले में आपको हर साल दो रुपये छत्तीस पैसे ईपीएस का मिलेगा। कमाई बताओ सर, कमाई है twelve point two six percent. क्या करे, बेच दे, बेचो सर, फोर्टीन परसेंट कमाई है ना, कहाँ twelve point two six percent. तो जो शेयर होल्डर है, जैसे ही मर्जर अनाउंसमेंट हुआ और शेयर का प्राइस बढ़ा तो भाई बड़े प्राइस पे बेच दीजिए आप शेयर, क्योंकि आपको फोर्टीन परसेंट की पॉइंट अच्छा था इस क्वेश्चन। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव कट कर दीजिए, मतलब आपको करना है कर सकते हो, मैं नहीं करवा, मैंने वैसे ही होमवर्क दे के रखा था। क्वेश्चन नंबर एट मैं तो डिस्कस कर दिया था, होमवर्क दे दिया था, मैं डिस्कस भी नहीं कर रहा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, हालांकि ये टी वाई के थ्री दिख रहा है।
टी वाई के थ्री दिख रहा है, समझ रहे हो ना? मतलब चाहो तो कर लो, आपकी मर्जी है, मैंने डिस्कस भी किया था, पर ये मैं होमवर्क दिया तो होमवर्क कॉपी के लिए होमवर्क दे दिया तो आप समझदार हो। बस शब्द क्या लिखा रहता है, find the earning per share for company M K limited after merger, EPS after merger निकालना, फाइंड द एक्सचेंज रेशो, ऐसा एक्सचेंज रेशो बताइए कि share holder of NL limited को कोई लॉस ना हो। जब अर्निंग की बात किया है तो यहाँ बोल रहा है अर्निंग में किसी प्रकार का लॉस ना हो, तो इसका मतलब ईपीएस के बेसिस पे आपको प्राइस अर्निंग रेशो निकालना पड़ेगा। क्वेश्चन अच्छा है, देख सकते हो टीवाई के थ्री में, पर मैंने होमवर्क दिया था तो पक्का मैं यहाँ नहीं करवाऊंगा। सर ये क्वेश्चन भी सेम ही क्वेश्चन था तो मैंने कट करवा दिया था, हालांकि ये टीवाई के फोर है तो आप वो भी देख सकते हो, मैं नहीं करवा रहा हूँ रिपीट, यहाँ ये रिवीजन का बनता नहीं है। टीवाई के सिक्स और होमवर्क है, होमवर्क कॉपी में तो सोचो किस लेवल का क्वेश्चन है, मैंने पहले ही बता दिया था। मर्जर टॉपिक में बहुत ज़्यादा करवाने के लिए कुछ है नहीं है, मैं वही क्वेश्चन करवाऊंगा जो यूनिक है। और ये तो मैंने आपको क्लास में ही होमवर्क दे रखा है। सर ये 18 बनता है करने का, अगर मैंने करवाया होगा। मेरा ये उद्देश्य बिल्कुल भी नहीं है यहाँ कि मुझे आपके मॉड्यूल के सारे क्वेश्चन करवाना है। वही रिपीट क्वेश्चन अगर मैं करवाऊं और आपको करके बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है तो वो खुशी कोई काम की नहीं, अलग-अलग क्वेश्चन करना पड़ेगा, भले ही वो आई आपके AFM मॉड्यूल के नहीं, ये एग्जाम में आए हुए, पर करना तो पड़ेगा। ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है सर, हम तैयार हैं। लिखा Alpha limited wants to acquire किसको, बीटा लिमिटेड। तो सर ये हो गया हमारा परचेसिंग कंपनी और ये हो गए टारगेट कंपनी या वेंडर कंपनी, ठीक है। स्वैप रेशो दे रखा वन इस टू टू और अच्छे से बता रखा point five share by every one share of Beta. Profit after tax दे दिया, अर्निंग्स दे दिया, ईपीएस दे दिया, प्राइस अर्निंग रेशो दिया, मार्केट प्राइस दिया। सर ये तो वही वाला क्वेश्चन हो गया। Number of shares to be issued, तो सर ये एक लाख अस्सी हजार इंटू क्या करोगे पॉइंट फाइव। पोस्ट मर्जर ये भी निकाल लोगे, इक्विवेलेंट ये निकालोगे, मैं रिपीट चीजें नहीं करवा रहा हूँ। पोस्ट मर्जर एमपीएस ये भी निकाल लोगे और मार्केट वैल्यू ये भी निकाल। ये तो वही वाला क्वेश्चन है जो अभी करवाया था। बस मेरा पॉइंट नंबर टू टारगेट है। पॉइंट नंबर टू में मांग क्या रहा है, you are the share holder of Beta limited. भैया बीटा, बीटा लिमिटेड के हम शेयर होल्डर है और हमारे पास सौ शेयर्स है, क्या इन शेयर्स को आप बेचना चाहोगे? तो बोल रहा you are the share holder of Beta limited और बीटा लिमिटेड के आपके पास हंड्रेड शेयर्स, क्या आप इसको बेचना चाहोगे और कितने रुपए में? सवाल ये है। आज अगर बेचोगे तो कितने में बिकेगा? चौदह रुपए में बिकेगा। तो यार बेचूँगा तो कितना आएगा? चौदह सौ रुपये आज आ जाएगा, आज। और सर अगर हम नहीं बेचते हैं तो सौ शेयर्स के बदले में हमको कितना मिलेगा? सर पचासी शेयर्स मिलेगा। और पोस्ट मर्जर एमपीएस निकला हुआ है, post merger MPS thirty seven point five six multiply किया थर्टी सेवन पॉइंट। तो सर अगर हम या तो आज बेच दें, हम सामने वाली कंपनी के साथ मर्ज ना हो तो चौदह सौ रुपए के शेयर्स बिक जाएँगे। पर अगर सामने वाली कंपनी के साथ हम मर्ज हो जाते तो हमें भले सौ के बदले में पचास शेयर्स मिलेगा, पर उन पचास शेयर्स की कीमत होगी अठारह सौ अठहत्तर, वन एट सेवन एट। तो सर सीरियसली बोले, हाँ सर मत बेचो ना यार, वैल्यू बढ़ रही है। और कितने से वैल्यू बढ़ रही है? फोर सेवेंटी एट रुपए से। तो हमें शेयर्स नहीं बेचने। हाँ यहाँ कुछ और ज्यादा का बिकता तो फिर सोच सकते थे, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन। ठीक है, चलिए जी आगे। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, हालाँकि टी वाई के सेवन दिख रहा है लेकिन कुछ विशेष बात थी नहीं, प्रैक्टिस के लिए आपको करना है तो कर लीजिए, बुक खोलकर बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी अभी नहीं करवाना है क्योंकि इसमें मैक्सिमम और मिनिमम एक्सचेंज रेशियो है जिसका एक कॉन्सेप्ट है जो मैं यहाँ नहीं करवा रहा हूँ। ठीक, तो ये क्वेश्चन वापस रिपीट होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन टी वाई के नाइन है, करने का सवाल ही पैदा नहीं। ठीक है, ओके, होमवर्क है था वैसे भी है। Sir question number twenty T Y के टेन है, ये भी नहीं करना। सर आप तो बहुत सारे क्वेश्चन छुड़वा रहे हैं भैया, खुद कर लो, कुछ भी नहीं है इसमें, कुछ समझाने वाली बात है ही नहीं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री टी वाई के इलेवन है और ये भी क्वेश्चन करने की जरूरत नहीं है। आईसीएआई ने मर्जर चैप्टर में पता नहीं कि सेम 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 सारे क्वेश्चन सिमिलर क्वेश्चन डाल दिए। और अगर आप मैं सिर्फ मॉड्यूल पे फोकस करूँ तो ऐसा लगेगा कि वाओ क्या बात है, मतलब ऐसा लगेगा वाओ सब हो गया। क्वेश्चन पेपर में बैंड बज जाती है, तो प्लीज रिपीट क्वेश्चन करने की अपेक्षा कुछ नए क्वेश्चन करो, ज्यादा काम। इट मीन्स मैं ये बोल रहा हूँ मॉड्यूल करके खुश मत हो जाना। Question number twenty four T Y के ट्वेल्व, टाइम मिल रहा है, टाइम है आपके पास, तो आप कर सकते।
क्वेश्चन नंबर टेन करने का बनता है, बिल्कुल बनता है, अच्छा क्वेश्चन है और ये है टी वाई के ट्वेंटी। वाह, सीधा टी वाई के ट्वेंटी सेवन करवा रहा हूँ। अच्छा क्वेश्चन है और बहुत कुछ है इसमें सीखने के लिए। चलो जी देखिए इस क्वेश्चन में क्या खास बात है। <clears throat> यस सर, लिखा है आर लिमिटेड और S limited are companies that operate in the same industry. The financial statement of both the company for the current financial year are as follows. एक कंपनी है भाई आर लिमिटेड, एक कंपनी है एस लिमिटेड। ठीक है सर, शेयर कैपिटल और रिटर्न अर्निंग दोनों का दिया, इसका है twenty four lakhs, twenty four lakh ही होगा ना, यस, और इसका सोलह लाख इसमें रिटर्न अर्निंग नहीं है। नॉन करंट लायबिलिटी में sixteen percent long term debts है, करंट लायबिलिटीज है, एसेट्स है, और एसेट्स में non current asset and current assets है। ठीक है भाई, इसके अलावा सेल्स दिया है, सीओजीएस दिया हुआ है, जीपी दिया, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, इंटरेस्ट दिया हुआ है, अर्निंग बिफोर टैक्स, टैक्स तो अर्निंग आफ्टर टैक्स भी दिया, अर्निंग आफ्टर टैक्स। मांग क्या रहे हो भाई? एडिशनल इंफॉर्मेशन में दो लाख शेयर, एक लाख साठ हजार, डिविडेंड पे आउट रेशियो है, मार्केट प्राइस पर शेयर है। Assume that both companies are in the process of negotiating a merger through exchange of equity shares. ठीक है, मर्जर का सोच रहे हैं। You are required to decompose the share price. बोले शेयर प्राइस को डीकम्पोज कीजिए, अलग-अलग कीजिए। कैसे अलग-अलग करें? बोले आप एक तो ईपीएस निकालिए और एक निकालिए प्राइस अर्निंग रेशियो। शेयर का प्राइस है उसमें से एमपीएस में से ईपीएस और प्राइस अर्निंग रेशियो मिलाकर तो एमपीएस बना ना, तो बोले ईपीएस कितना है और प्राइस अर्निंग रेशियो कितना है ये बता दो, बता देंगे। इसके अलावा बोले ईपीएस को सेग्रीगेट कीजिए और रिटर्न ऑन इक्विटी निकालिए। सर रिटर्न ऑन इक्विटी का फॉर्मूला क्या है? रिटर्न ऑन इक्विटी का formula EPS divided by book value per share into, और बुक वैल्यू पर शेयर, तो बोले जो है ईपीएस में दो चीजें निकाल लीजिए, एक रिटर्न ऑन इक्विटी निकाल लीजिए और बुक वैल्यू पर शेयर निकाल लीजिए, इन दोनों को मिलाकर बदलो। पर करेंगे क्यों? बोले वो बाद में समझाएँगे, पहले आप चार पाँच काम कीजिए एक साथ। क्या क्या काम कीजिए? ईपीएस निकालिए, प्राइस अर्निंग रेशियो निकालिए, बुक वैल्यू पर शेयर निकालिए और रिटर्न ऑन इक्विटी निकालिए। और इसके अलावा पॉइंट नंबर टू में बोल रहा है कि आप ग्रोथ रेट भी निकाल लीजिए। फिर पॉइंट नंबर थ्री में बताएँगे इन सब चीजों का क्या यूज होने वाला है। तो ठीक है सर, हम तैयार हैं। सबसे पहला ईपीएस निकालना। ईपीएस के लिए हमें अर्निंग आफ्टर टैक्स चाहिए और अर्निंग आफ्टर टैक्स दिया हुआ है।
अर्निंग आफ्टर टैक्स मैंने यहाँ लिखा और नंबर ऑफ शेयर्स भी दिया हुआ है, तो उससे मैंने सबसे पहले मुझसे क्या मांगा गया था सर, सबसे पहले मांगा गया था ईपीएस, तो ईपीएस कोई दिक्कत की बात नहीं है, ईपीएस निकल। एमपीएस शायद दिया हुआ है, चेक करो चेक करो, हाँ सर एमपीएस दिया हुआ है, तो एमपीएस लिख दिया, तो इससे मेरा क्या निकल गया, प्राइस अर्निंग रेशियो। दो चीजें मांगा था, एक तो ये मांगा था, एक ईपीएस मांगा था, दोनों की दोनों चीजें निकल गया। इसके अलावा बुक वैल्यू पर शेयर निकल सकता है, yes sir, net worth divided by number of share, तो ये आ गया बुक वैल्यू पर शेयर। अब हमको क्या ईपीएस मालूम है, बुक वैल्यू पर शेयर मालूम है, तो क्या आरओई निकल गया? यस, आरओई निकल गया, रिटर्न ऑन इक्विटी। इसके अलावा क्या था, ग्रोथ रेट। ग्रोथ रेट का फॉर्मूला क्या है, B into R, sustainable growth rate. B, B का मतलब है रिटेंशन रेशियो। क्या डिविडेंड पे आउट रेशियो मालूम है? यस, तो डिविडेंड पे आउट रेशियो मालूम है तो रिटेंशन रेशियो निकल गया, और आर हमको मालूम है तो ग्रोथ रेट निकल गया। सर इसका यूज क्या है निकालने का? यूज ये है, आर लिमिटेड और एस लिमिटेड दोनों मर्ज होना चाहती है। सिंपल सी बात है, आर लिमिटेड मैं मान के चल रहा हूँ परचेसिंग कंपनी में कहीं लिखा होगा। अब एक बात ठीक से सुनना, इसका ईपीएस कितना है आर लिमिटेड का, मान लो ये परचेसिंग 2.665 जो निकालने के लिए बोला था, और एस लिमिटेड आपका ईपीएस कितना, बोले 1.56। बोले हमारा प्राइस अर्निंग रेशियो कितना है 18.76, 18, 18 गुना ज्यादा हमारा मार्केट प्राइस है जितना कमाते हो, आपका क्या है, बोले 12.82 बस। और सुनो शेयर होल्डर, किसके शेयर होल्डर, एस लिमिटेड के शेयर होल्डर, हमारा बुक वैल्यू पर शेयर कितना है 12 रुपये, आपका कितना है 10 रुपए। हमारा रिटर्न ऑन इक्विटी है 22% के आसपास, आपका 15%। और ग्रोथ की तो बात ही छोड़ दो यार, ग्रोथ 17% का ग्रोथ है और आपका ग्रोथ आपकी कंपनी में कितने परसेंट का ग्रोथ है, 10%। आ जाओ हमारे पास, माला माल हो जाओगे। मैं किसको बोल रहा हूँ, मैं शेयर होल्डर, कौन से शेयर होल्डर, एस लिमिटेड के शेयर होल्डर को बोल रहा हूँ, ठीक है, वो मैं बाद में समझाऊँगा। अब लास्ट वाला पॉइंट पढ़े क्या, yes, based on the expected operating synergy. Synergy आपको पता है, अगर हम सामने वाली कंपनी को खरीदते हैं, किसको, आर लिमिटेड, तो उसको खरीदने से मर्जर के बाद हम एक्स्ट्रा कमाएँगे, और उन सबको देखते हुए हमको मालूम है कि एस लिमिटेड कहाँ के लिए हम 25 रुपए देने को तैयार हैं, 25 रुपए। हालाँकि इस कंपनी के शेयर की प्राइस है कितनी एक्चुअल में, 20, पर इस कंपनी में कुछ बात है यार, एस लिमिटेड में, मैं एस लिमिटेड बोलूं, एस लिमिटेड में कुछ बात है, और उस बात की वजह से हम, हमारी नजरों में उस कंपनी के शेयर की वैल्यू 20 नहीं है, 25 रुपए है, बस, उससे ज्यादा नहीं। अगर आप हमारे यहाँ आ जाओ ना तो हम मैक्सिमम मालूम है आपके एक एक शेयर पर कितना देंगे, 25 रुपए।
और 20 से कम में तो आप मानो। बात समझने की कोशिश करना। हम कितना देंगे? 25, 25 से ज्यादा हम देंगे नहीं, 20 से कम में आप मानोगे नहीं, इसलिए नहीं मानोगे क्योंकि 20 रुपए का तो शेयर मार्केट में बिक रहा, आप मार्केट में बेच दोगे। तो वो क्या कह रहा, बोले वो आपसे ये कहने की कोशिश कर रहा है कि बताइए एक रेंज, एक रेंज डेवलप कीजिए, ठीक है, कि मैक्सिमम कितना और मिनिमम कितना। तो हमने आर लिमिटेड के नज़रों में एस लिमिटेड के शेयर का प्राइस 25 है, तो आर लिमिटेड इससे ज्यादा तो देगा नहीं, तो 25 रुपए के हिसाब से देगा, 25 से ज्यादा देगा नहीं। सर इंट्रिंसिक वैल्यू लिखा, बहुत सारे बच्चों का कहना है सर इंट्रिंसिक वैल्यू लिखा है तो इंट्रिंसिक वैल्यू ऊपर है तो हमारी कंपनी का भी इंट्रिंसिक वैल्यू नीचे होना चाहिए। सर इंट्रिंसिक, भैया इंट्रिंसिक वैल्यू का क्या एक ही मीनिंग है? बिल्कुल यार, आप ना, अ, आप रट्टा मार रहे हो तो दिक्कत है फिर तो, फिर तो समझ ही नहीं पा रहे हो कौन से इंट्रिंसिक वैल्यू का मतलब क्या है। Sir asset minus outside liability है, भगवान हाथ जोड़ के विनती, अपना दिमाग मत चलाओ। हमारी नजरों में सामने वाली कंपनी की रियल वर्थ है 25, तो 25 डिवाइडेड बाय 50, हमारी कंपनी के शेयर का प्राइस कितना 50, बोले 0.5, हम एक शेयर के बदले में आधा शेयर देंगे मैक्सिमम, उससे ज्यादा नहीं देंगे। और वैसे भी आपके शेयर की है कितनी कीमत 20, अगर आप मार्केट प्राइस के हिसाब से चलो तो 0.4, उससे कम आप लोगे नहीं। अब सवाल ये स्वैप रेशो डिसाइड करना है। अब स्वैप रेशो इसके हिसाब से डिसाइड होगा कि इसके हिसाब से डिसाइड होगा, ज्यादा पास किसके होगा, डील होगा, मैं आपसे बात करूँगा, नेगोशिएशन होगा और नेगोशिएशन में बात करेंगे। मैंने मन में रखा है कि 0.5 से ज्यादा मैं दूँगा नहीं, आपने भी मन में रखा कि 0.4 से ज्यादा, 0.4 से कम हम लेंगे नहीं, और मैं भी जानता हूँ कि इनको 0.4 से कम ये लोग मानेंगे नहीं। अब चलो नेगोशिएशन हो जाए और मैं आपको मनाने की कोशिश कर रहा हूँ कि सुनो share holder of S limited vendor company, आप प्लीज इस पे मान जाओ, इससे कम में आप मानोगे नहीं, पर इस पे मान जाओ। उसकी वजह क्या है, अगर आप हमारी कंपनी में शेयर होल्डर बन जाते हो ना तो हर मामले में हम आपसे अच्छे हैं। अगर आप हमारे यहाँ आ जाओगे तो आप भी यही बन जाओगे, आपको भी यही मिलेगा। तो बस इन सबको इसलिए निकाला गया है। तो वही पूछा है कि ये जो नेगोशिएशन है वो किसके ज्यादा क्लोज होगा, तो वही लिखा है मैंने। ये वाला पॉइंट अच्छा है समझाने के लिए। EPS, price earning ratio, return on equity, growth rate of R limited is more than S limited, hence, hence negotiation term to be closer to lower action. This is the point जो मुझे समझा। ओके, तो ये क्वेश्चन देखोगे, क्वेश्चन नंबर 11, हालाँकि टी वाई के 28 है पर सेम क्वेश्चन है, दो पॉइंट ज्यादा बढ़ाया, वो, वो दो पॉइंट आपको आता है अच्छे से, ये वाला दो पॉइंट ये कर लोगे, इसमें कुछ था ही नहीं। ईपीएस में, अ, इंपैक्ट ऑन ईपीएस मांगा है, अगर स्वैप रेशियो ये होगा तो ये कर लोगे। Point number 4 and 5। Question number 12 totally छोड़ सकते हो, कट कर सकते हो।
क्वेश्चन नंबर 27 एग्जाम में आ गया था और इसमें आपको रेशियो चैप्टर का अच्छा खासा नॉलेज होगा, अच्छा खासा नहीं थोड़ा भी नॉलेज होगा तो चल जाएगा। एक्चुअल में हमें ना इसमें टर्नओवर की जरूरत, मतलब यार सेल्स मिलेगा तो फिर नीचे जाओगे, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस माइनस करोगे, ईपीएस निकालना था एक्चुअली, ईपीएस निकालना था क्योंकि ईपीएस के बेसिस पे स्वैप रेशियो निकालना था। अब ईपीएस के लिए हमको सेल्स चाहिए और आपको दो रेशियो दे रखा है, इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो और डेटर टर्नओवर रेशियो। अब यार डेटर टर्नओवर रेशियो से जो निकलता है वो सब फॉर्मूला तो वही होता है, टर्नओवर रेशियो में हमेशा ऊपर टर्नओवर होता है, बचपन में पढ़ा है, और नीचे जो भी मांग रहे हैं, जैसे डेटर टर्नओवर रेशियो का फॉर्मूला क्या होगा, तो sales turnover divided by average debtors. हालाँकि टर्नओवर जो है वो क्रेडिट सेल्स होता है। और स्टॉक टर्नओवर रेशियो में सर सीओजीएस या turnover divided by stock, average stock नीचे रहता, ऊपर क्या रहता, सीओजीएस रहता, ठीक है। अब यार यहाँ टर्नओवर इस हिसाब से भी निकाल सकते, इस हिसाब से भी, पर इस हिसाब से अगर निकालते हैं तो जो निकलता वो क्या निकलता, वो क्रेडिट सेल्स निकलता, और हमें क्रेडिट सेल्स नहीं चाहिए, हमें चाहिए टोटल सेल्स। इसलिए जो यूज किया गया वो यूज किया गया है stock turnover ratio. Stock turnover से क्या निकलेगा, सीओजीएस। हालाँकि हमें एवरेज स्टॉक यूज करना चाहिए, पर हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक दिया तो हमने क्लोजिंग स्टॉक को यूज। स्टॉक टर्नओवर रेशियो से सबसे पहले हमने क्या निकाला, सीओजीएस, और सीओजीएस से क्या निकाल लिया, सेल्स। डीटीआर क्यों यूज नहीं किया गया, क्योंकि जो निकलता वो क्रेडिट सेल्स निकलता और हमें चाहिए टोटल सेल्स, इसी वजह से हमने डीटीआर यूज। और एक बार सेल्स निकल गया तो फिर तो क्वेश्चन में कुछ बचा नहीं है, फिर हमने ईपीएस निकाल लिया, ईपीएस के बेसिस फिर इस क्वेश्चन में कुछ नहीं है तो इस मैटर पे बात नहीं, ठीक, बाकी तो कर ही लोगे। ओके सर, क्वेश्चन नंबर 13, मैं अब आगे रिवीजन में उन्हीं चीज़ों को यूज करूँगा, रिपीट चीज़ें रिवाइज नहीं करूँगा, वो आप खुद कर सकते हो कैलकुलेशन, सॉल्यूशन तो आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर 13, हाँ टी वाई के 1 लिखा हुआ है, पहला क्वेश्चन है, एक बार देखिए क्या देखा। B limited is highly successful company and wishes to expand by acquiring other firm. It expected high growth in earning. तो बी लिमिटेड हाई ग्रोथ, अर्निंग में अच्छा ग्रोथ है और डिविडेंड प्राइस अर्निंग रेशियो है 17। किसका, बी लिमिटेड का। पहले ये लिखते हुए काम करना, जब भी ऐसा पैराग्राफ दे रहा, दिया रहेगा ना भाई, 4 बार पढ़ना पड़ेगा। क्यों 4 बार पढ़े, एक बार पढ़े और लिखते हुए काम करे। The board of director of B Limited has been advised that price earning lower price, ऐसी फर्म को हम सेलेक्ट करने का सोच रहे हैं जिसमें प्राइस अर्निंग रेशियो कम है, तो हमको डिसाइड किया क्यों ना सी लिमिटेड को खरीद लिया जाए, और सी लिमिटेड का प्राइस अर्निंग रेशियो 10 है। ठीक है भाई, ये भी ठीक है।
और एक लाख शेयर इश्यू करेंगे, शेयर प्राइस है पंद्रह। एक लाख शेयर कौन सी कंपनी का है? सी लिमिटेड के नंबर ऑफ शेयर्स एक लाख है और मार्केट प्राइस है पंद्रह रुपए। और, और बी लिमिटेड के पास पांच लाख शेयर्स है और मार्केट प्राइस है बारह रुपए। Calculate the change in EPS of B limited if acquiring the whole of C limited. हम पूरी सी लिमिटेड को खरीद रहे हैं और बाय इश्यूइंग और शेयर का हमारा प्राइस कितना है, बारह रुपए में हम शेयर इश्यू, हम इस कंपनी को खरीद रहे हैं और जो शेयर इश्यू करेंगे वो बारह रुपए के हिसाब से इश्यू करेंगे। हमें क्या निकालना है, पोस्ट मर्जर ईपीएस। ईपीएस में कोई चेंज होगा कि नहीं? ठीक है सर, सबसे पहला क्या हमको ईपीएस मालूम है? भाई पोस्ट मर्जर ईपीएस के लिए कंबाइंड अर्निंग निकालना पड़ेगा ना, वो नहीं मालूम है। तो हमने एमपीएस डिवाइडेड बाय प्राइस, तो ईपीएस आ गया और नंबर ऑफ शेयर्स मालूम है, तो ये अर्निंग आफ्टर टैक्स आ गया। क्यों निकाला ये? क्योंकि पोस्ट मर्जर ईपीएस निकाला। ओके, अब इसको मैंने number of consideration of C limited, C limited को कितना रुपए, बोले सी लिमिटेड के वैल्यू कितनी है, बोले इतनी, और बारह रुपए का एक शेयर इश्यू करेंगे तो नंबर ऑफ शेयर्स निकल जाएगा, और नंबर ऑफ शेयर्स निकला एक लाख पच्चीस। अब हमने क्या निकाला, अब हमने निकाला पोस्ट मर्जर ईपीएस, दोनों को जोड़ा डिवाइडेड बाय, ये आ गया post merger EPS. Post merger EPS से प्री मर्जर ईपीएस माइनस किया, इट मीन्स किसके एंगल से बोलना था हमें, change in EPS of B limited. B limited के ईपीएस में कितना चेंज हो रहा है वो बताना, तो वो बिल्कुल आसान क्वेश्चन, इसमें कुछ खास बात नहीं थी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन ये भी करवाया है टी वाई के फाइव, और इसमें कैश डील भी है, तो क्वेश्चन अच्छा है। देखिए कि एक बार, हाँ सर देखिए, because the CEO of a company thinks that shareholder of always look for EPS. Therefore, consider maximization of EPS his company objective. His company's current net profit है अस्सी रुपए, अस्सी लाख, अस्सी लाख, अर्निंग आफ्टर टैक्स अस्सी लाख, और प्राइस अर्निंग रेशियो है टेन पॉइंट फाइव। सर ये परचेसिंग कंपनी की बात है और करंट इनकम है फिफ्टीन पॉइंट, ये किसका है, एक दूसरी फर्म जिसको हम खरीदने का सोच रहे हैं फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव और उसका प्राइस अर्निंग रेशियो है टेन। अर्निंग आफ्टर टैक्स और प्राइस अर्निंग रेशियो हमको दिया। इसके अलावा उन्होंने क्या दिया, देखा what is the maximum exchange ratio which the CEO should offer so that he could EPS. Maximum exchange ratio बोला है, पर बच्चों को मैंने एक minimum exchange ratio maximum exchange ratio करवाया हूं, वो, वो सोच रहे हैं कि वो वाला कॉन्सेप्ट है, वो वाला नहीं है बेटे। मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो मतलब ऐसा एक्सचेंज रेशियो बताइए ताकि ईपीएस जो है वो सेम ही रहे, मतलब ईपीएस के बेसिस पे स्वैप रेशियो निकलेगा। The current market price of both the acquire और करंट मार्केट प्राइस दोनों का दिया हुआ, करंट मार्केट प्राइस दिया हुआ। अब इससे पहले क्या क्या निकल सकता है, अर्निंग आफ्टर टैक्स से प्राइस अर्निंग सर ईपीएस तो निकल ही सकता, ईपीएस नहीं, टोटल अर्निंग मार्केट कैप निकल गया है ना। अर्निंग से प्राइस अर्निंग रेशियो को मल्टीप्लाई करो तो सर मार्केट कैप निकल गया। एमपीएस मालूम है तो क्या नंबर ऑफ शेयर्स निकल सकता है? Yes, number of shares. और हमको अर्निंग आफ्टर टैक्स मालूम है, हमको ये मालूम है, तो क्या इससे ईपीएस निकल सकता है? और भी बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। क्या हो सकता है सर? एमपीएस मालूम है, हाँ, प्राइस अर्निंग रेशियो मालूम है, यस, तो इससे ईपीएस नहीं निकल सकता था कि 42 डिवाइडेड बाय 10.5, यस ईपीएस निकल सकता है। जैसे चाहो वैसे निकाल लो, मैंने कहा ना बहुत सारे तरीके, आप जैसे चाहो वैसे निकाल, ठीक है। हाँ बोलो ना यार। ओके, हमें करना क्या है भाई, हमें निकालना है स्वैप रेशियो। ईपीएस चेंज नहीं होना चाहिए, तो फिर ठीक है सर 10.5 डिवाइडेड बाय 4। अगर आप स्टॉक डील कर रहे हो 2.625 is to one, that's it, ठीक। और वही मैंने किया, लेकिन यहाँ मैं एक्स लगा कर किया है, क्यों? क्योंकि मुझे ये कैश डील समझा। तो एक्स लगा के कैसे पोस्ट मर्जर ईपीएस कितना होना चाहिए? 4 ही होना चाहिए। सर ये 4 कहाँ से आया? 4 ये आया, 4 ही होना। कंबाइन अर्निंग ले लिया, और इस कंपनी के नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? 20 लाख, और सामने वाली का 1.50 एक्स, तो इस एक्स को सॉल्व किया तो आंसर इतना आ गया। हालाँकि मैं EPS of vendor company divided by EPS of purchasing company से भी काम हो सकता है। अब क्वेश्चन ये है कि मान लो भाई हम शेयर्स के बदले में शेयर्स नहीं ले रहे, हम सामने वाली कंपनी को कैश देने को तैयार, सामने वाली कंपनी से बोलते सुनो ना भैया हमारे 20 लाख शेयर से 20 लाख ही रहेंगे, अब पैसा बोलो, अब पैसा कहाँ से देंगे? बोले बैंक से उधार लेकर देंगे। अच्छा, तो सीईओ क्या सोच रहा है? बोले हम बोरो कर लेंगे पैसा, कितने परसेंट के हिसाब से? 15% के हिसाब से, तो उसे इंटरेस्ट तो जाएगा, जाने दो, और सामने वाली कंपनी को बाई आउट कर लेंगे, ठीक है, और बदले में क्या, क्या कैश देकर, तो बताइए कि कितना ऑफर करे कि ईपीएस सेम रहे। वापस हमें क्या निकालना, पोस्ट मर्जर ईपीएस। देखो ध्यान से कैसे, ईपीएस कितना रखना है? 4, तो 4 यहाँ लिखा। कंबाइन अर्निंग, भाई उसकी अर्निंग तो मेरी हो गई, पर बदले में हर साल मुझको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। कितना? बोले जितना बोरो करेंगे उस पर इंटरेस्ट, ये इंटरेस्ट का अमाउंट है, पर इंटरेस्ट पे टैक्स सेविंग होगा, तो आफ्टर टैक्स मैंने इंटरेस्ट माइनस किया। नंबर ऑफ शेयर 20 लाख का 20 लाख रहेगा, उनके शेयर से मुझे मतलब नहीं है, मैं तो पैसे दे रहा हूं, उनके शेयर फाड़ के फेंक दूँगा।
divided by number of shares. तो यहाँ अब एक्स की वैल्यू निकाला तो एक्स की वैल्यू आ गया 22.50, ये इंटरेस्ट का अमाउंट आया जो कि है 15%। तो बताओ सामने वाली कंपनी को कितना कैश देंगे, 150 लाख। आ, अच्छा पॉइंट है ये, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 26, टी वाई के 21, देखिए एक बार आंसर देखिए, क्वेश्चन अच्छा है एक्चुअली। बोले टी लिमिटेड और E limited are in the same industry. Same industry में मर्जर करने का फायदा क्या है मालूम है? कंपटीशन खत्म हो जाए, सामने वाली कंपनी बढ़ रही है ना, खरीदो खत्म करो। दूसरा फायदा क्या है मालूम है? क्योंकि हम सेम इंडस्ट्री में हैं तो पहले जो मटेरियल आता था अब ज़्यादा आएगा, बल्क में आएगा, आपके रिसोर्सेज को हम यूज कर सकते हैं, बहुत सारे फायदे हैं। सर ये बीच में बताने का क्या सेंस, क्योंकि पूछा है इस क्वेश्चन में लास्ट। तो टी लिमिटेड और ई लिमिटेड सेम इंडस्ट्री में है और the former in negotiation for acquisition of the latter, ठीक है। तो ये हो गया परचेसिंग कंपनी और ये हो गया target company. As per their latest financial statement is given below, number of shares दे रखा है, डेट में 10% डिबेंचर इसका है, 12.5% डिबेंचर, और ये earning before interest depreciation EBITDA, अब इसको जो बोलना बोलो, हम मैं इबिटा बोल रहा हूँ, इंटरेस्ट माइनस नहीं हुआ, डेप्रिसिएशन माइनस इबिटा दे रहा। और आजकल जो स्टार्टअप में वैल्यूएशन होता है ना वो इबिटा के बेसिस पे होता है, मतलब यार डेट से पहले, इंटरेस्ट से पहले कितना कमा रहा है, तो कंपनी इतना कमा रही है, ये कंपनी इतना कमा रही है, मार्केट प्राइस दिया हुआ है। अब भाई अलग अलग है। टी लिमिटेड क्या सोच रही है सुनना ध्यान से। टी टी लिमिटेड कह रही है कि हम आपको खरीदने को तैयार और हम कितना प्राइस दे सकते हैं, बोले हम प्राइस देंगे जो भी आपकी कंपनी का इबिटा है उससे 7 गुना ज्यादा, पर उसमें से डेट माइनस कर देंगे, ठीक, हम इतना आपको दे सकते और देंगे जो भी वैल्यू आएगी देंगे। क्या हम अपनी कंपनी के शेयर दे देंगे और इश्यू किस पे के हिसाब से करेंगे, मार्केट प्राइस के हिसाब से। ये कौन कह रहा है, टी लिमिटेड। टी, टी लिमिटेड क्या बोल रहा है कि आपकी कंपनी का जो भी इबिटा है उससे 7 गुना ज्यादा माइनस डेट, तो वो हमारा नेट कंसिडरेशन होगा और उसके बदले में जो भी आपका, जो भी आपका वैल्यू बनेगा उसके बदले में हम अपनी कंपनी के शेयर्स इश्यू, ठीक है। और शेयर कितने के हिसाब से इश्यू करेंगे हम, 220 के। ई लिमिटेड अपना ज्ञान दे रहा है। ई लिमिटेड बोले नहीं नहीं नहीं, आप अपनी बात अपने पास रखो, अब हमारी भी सुनो, हम चाहेंगे आपसे हमारी कंपनी के 2 शेयर के बदले में आपकी कंपनी का 1 शेयर, और जो भी शेयर इश्यू है वो मार्केट प्राइस के हिसाब से, वो तो मार्केट प्राइस के हिसाब से, और टैक्स का रेट कितना है 30%, क्यों दिया नहीं मालूम।
मांगा क्या है? Calculate and show the following, क्या क्या मांगा है टी लिमिटेड के हिसाब से बताइए, और फिर बताइए बोल रहा है ई लिमिटेड के हिसाब से बताइए। तो बोलो टी लिमिटेड के हिसाब से क्या मांग रहा है, पूछ रहा है नेट कंसिडरेशन पेबल कितना आएगा। ये तो जो बोला है, जो बोला वही तो लिखना है। एबिटा से सात गुना ज्यादा, सर one one five point seven one, इससे सात गुना ज्यादा, और इसमें से क्या माइनस कर देना, बोले डेट माइनस कर देना, ये आएगा नेट कंसिडरेशन पेबल किसके हिसाब से, टी लिमिटेड के। ठीक है, इसके अलावा क्या बोल रहा है, बोले नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, बोले 220 के हिसाब से हम शेयर इश्यू करेंगे तो नंबर ऑफ शेयर्स आ गए 2.59 लैक्स। ठीक है, ये दो चीज तो निकल गए। और क्या मांग रहा भाई, और बोले पोस्ट मर्जर ईपीएस। अब पोस्ट मर्जर ईपीएस में हमको प्री मर्जर ईपीएस चाहिए ना, कंबाइन अर्निंग, और अर्निंग नहीं दिया है, अर्निंग ना देकर हमको क्या दिया, एबिटा। इसमें से सर हमको माइनस करना पड़ेगा, डेप्रिसिएशन वगैरह तो दिया नहीं, तो पहले इंटरेस्ट माइनस होगा दोनों की अर्निंग से, फिर टैक्स माइनस होगा, फिर अर्निंग आफ्टर टैक्स से जाएगा, वही किया होगा। यस, पहले एबिटा मालूम है हमको, इंटरेस्ट माइनस किया, ईबीटी आ गया, टैक्स माइनस किया, अर्निंग आफ्टर टैक्स आ गया। अब काम कर सकते हैं, combine earning divided by number of shares, तो ये आ गया पोस्ट मर्जर ईपीएस। ठीक है, फिर मार्केट प्राइस, अगर प्राइस अर्निंग रेशियो कितना, कुछ नहीं बोला तो इसी का प्राइस अर्निंग, सब प्राइस अर्निंग रेशियो भी तो नहीं मालूम है, एमपीएस मालूम, ईपीएस निकालना पड़ेगा। तो प्राइस अर्निंग रेशियो किसका, टी लिमिटेड का प्राइस अर्निंग रेशियो यूज करेंगे, तो अर्निंग आफ्टर टैक्स मालूम है हमको, नंबर ऑफ शेयर्स, तो ईपीएस निकलेगा, मार्केट प्राइस तो 11 टाइम्स आया प्राइस अर्निंग रेशियो, और इसको इसमें यूज कर दिया तो ये आ गया मार्केट प्राइस। और एडवांटेज, तो एडवांटेज मैंने जो बोला ना, सेम इंडस्ट्री है तो कंपटीशन खत्म हो जाएगा, रिसोर्सेज यूज होगा, वो सब थियरी वो लिख सकते हो। पर ये किसके हिसाब से निकाला आपने, टी लिमिटेड के। अब किसके हिसाब से निकालना, ई लिमिटेड के। स्वैप रेशियो क्या बोला था, दो के बदले में एक, तो 6 लाख शेयर है सामने वाली कंपनी में, पक्का? यस सर, सामने वाली कंपनी 6 लाख शेयर, कहाँ से पता लग रहा भाई सर, ये तो लिखा 6 लाख, मतलब सर 3 लाख शेयर इश्यू करेंगे कितने के हिसाब से, 220 के हिसाब से, तो नेट कंसिडरेशन पेबल है। नंबर ऑफ शेयर्स 3 लाख, पोस्ट मर्जर ईपीएस निकल जाएगा और पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस भी निकल जाएगा। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन था। ठीक है सर, तो ये वाला पार्ट जो बेसिक वाला था वो खत्म हुआ। अब इसमें आएगा free float, market cap, promoters, holding, ये सब वाला है। इस एग्जाम्पल के थ्रू करेंगे तभी बात समझ में। ठीक है, ओके सर, तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं अब इस कैटेगरी के क्वेश्चन जिसमें फ्री फ्लोट, मार्केट कैप वगैरह निकालना। चलो जी आगे बढ़े हम लोग।
एग्जाम्पल एग्जाम्पल नंबर थ्री, तो वैसे तो आपकी बुक में एग्जाम्पल नंबर थ्री होगा, आप उससे भी कर सकते हो, पर मैं एग्जाम्पल में टाइम खराब ना करूँ और सीधा क्वेश्चन उठाऊं तो वो ज़्यादा। क्वेश्चन नंबर थर्टी अच्छा क्वेश्चन है, बेहतरीन क्वेश्चन है, सिर्फ यही क्वेश्चन करोगे तो भी चल जाएगा। धीरे करना, ध्यान से करना। क्वेश्चन नंबर थर्टी, अ, अगर आप AFM मॉड्यूल को चेक कर रहे हो तो उसमें मिलेगा आपको टी वाई के टेन, टी वाई के टेन। पढ़े जी, यस। देखो, the following information relating to acquiring company Abhiman limited and target company Abhishek limited. Abhiman limited, Abhishek limited, ये हो गई सर परचेसिंग कंपनी और ये हो गई बाइंडर कंपनी, ठीक है। Both the companies are promoted by multinational company Trident, promoters holding 50% and 60% in Abhiman and Abhishek. Promoters कौन होते हैं? तो डायरेक्टर्स वगैरह, ये मान के चलो। और डायरेक्टर जो, अ, शेयर होल्ड करके रखते हैं, भाई कोई भी कंपनी है उसके अगर प्रमोटर ने होल्ड करके रखा है शेयर्स, तो वो फ्रीली ट्रेड नहीं होते मार्केट में, क्योंकि वो फ्रीज हो जाते हैं। फ्री, फ्रीली ट्रेड कौन से हो गए? जो प्रमोटर्स होल्डिंग नहीं है, उसके अलावा जितने भी शेयर्स हैं नॉन प्रमोटर्स होल्डिंग, वो फ्रीली ट्रेड होते हैं, तो उसको बोलते हैं फ्री फ्लोट। वो फ्री फ्लोट होते हैं। जितने शेयर्स प्रमोटर के पास होते हैं वो फ्री फ्लोट नहीं होते। तो सर, अ, जो हमें जैसे सेंसेक्स और छोड़ो मैं नॉलेज क्यों, तो ये क्या बोल रहा है, अभिमान लिमिटेड में जो 50% शेयर्स है वो प्रमोटर्स के पास रखे हुए हैं और जो 50% शेयर्स है वो फ्री फ्लोट है। ऐसी अभिषेक में 60% किसके पास है? प्रमोटर्स के पास है, और 40% क्या है? फ्री फ्लोट है। शेयर कैपिटल है, फ्री रिजर्व है, रिजर्व एंड सरप्लस है, पेड अप शेयर कैपिटल है, फ्री फ्लोट मार्केट कैप दे रखा है। तो sir free float market cap percentage में यहाँ कितना परसेंटेज है? 50%, और यहाँ कितना परसेंटेज है? 40%। तो सर इससे टोटल मार्केट कैप निकल सकता है। प्राइस अर्निंग रेशियो दे रखा है 10 और 4। ओके, उसके बाद ये कुछ बोला है और आपको स्वैप रेशियो मांगा है। सबसे पहला नियम क्या है ऐसे क्वेश्चंस बनाने का जिसमें प्रमोटर्स होल्डिंग वगैरह दिया है? सबसे पहला रूल ये है कि आप प्रॉपर टेबल बनाएँ और टेबल में ये सारी चीजें नहीं लिख दे। जैसे ही आप ये लिखना स्टार्ट करोगे तो नो डाउट आपको बुक वैल्यू निकालना पड़ेगा, पर शेयर ईपीएस निकालना पड़ेगा, मार्केट प्राइस निकालना पड़ेगा, वो सारी की सारी चीजें ऑटोमेटिक निकल जाएंगी।
सबसे पहला रूल्स है, ये जो है ये साइड में लिखते जाए, मतलब, मतलब मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे ये आपको दिख रहा होगा टेबल। सबसे पहले मैंने शेयर कैपिटल लिखा, रिजर्व एंड सरप्लस, ठीक है, और इन दोनों को ऐड करोगे तो नेटवर्थ आएगा या टोटल बुक वैल्यू आएगा, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। क्या शेयर का फेस वैल्यू हमको पता है? यस। कहाँ पता है? ये सौ रुपये है, ये दस रुपये। तो यार नेटवर्थ हमको पता है, अगर मैं कहता हूँ शेयर कैपिटल पता है और शेयर का फेस वैल्यू सौ है तो नंबर ऑफ शेयर्स निकल गया दो लाख। और ऐसे ही यहाँ शेयर कैपिटल पता है और शेयर का पेड अप वैल्यू पता है तो यहाँ भी नंबर ऑफ शेयर्स निकल गया दस लाख। तो कोई दिक्कत? कोई दिक्कत। अब यार नेटवर्थ हमको पता है और नंबर ऑफ शेयर्स हमें पता है, तो क्या निकल सकता है? बुक वैल्यू पर शेयर निकल जाएगा। अब यार प्रमोटर्स होल्डिंग है फिफ्टी परसेंट। अब देखो अब और कुछ नहीं सर, प्रमोटर्स होल्डिंग है फिफ्टी परसेंट, मतलब प्रमोटर्स के पास नंबर ऑफ शेयर्स कितना है? एक लाख। यहाँ प्रमोटर्स के पास नंबर ऑफ शेयर्स कितना है? छह लाख। दूसरी चीज और निकल सकती है। हाँ सर बोल। अ, दूसरी चीज क्या प्रमोटर्स का न, अ, मतलब फ्री फ्लोट मार्केट कैप हमको मालूम है चार सौ लाख, प्रमोटर के पास पचास परसेंट है तो free float non promoter holding होगी पचास परसेंट, तो चार सौ डिवाइडेड बाय फिफ्टी परसेंट किया तो टोटल मार्केट कैप आ गया आठ सौ लाख। यहाँ भी ऐसे ही किया, ठीक है सर, मतलब यार एक सौ अट्ठाईस लाख जो कि है चालीस प्रतिशत, तो टोटल आ गया तीन सौ बीस लाख। ये क्या आ गया मार्केट कैप। अब टोटल मार्केट कैप है आठ सौ लाख और उसको हम डिवाइड कर दें नंबर ऑफ शेयर्स से तो एमपीएस आ जाएगा, और एमपीएस मालूम है, और क्या ईपीएस पता लग सकता है क्या? नहीं सर, प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है शायद। हाँ सर, प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है, तो क्या इससे ईपीएस निकल जाएगा? यस। और ईपीएस मालूम है और नंबर ऑफ शेयर्स पता है तो क्या अर्निंग आफ्टर टैक्स निकल जाएगा? इतनी चीज में ना। अब हमको निकालना है स्वैप रेशियो। एक तो बुक वैल्यू पर शेयर के बेसिस पे बोला है और एक एमपीएस के बेसिस पे बोला और एक एम, ईपीएस और एमपीएस के बेसिस पर बोला हुआ है शायद। तो हमारा काम बन गया और वेट तो हम ले लेंगे पच्चीस परसेंट, पचास परसेंट, पच्चीस परसेंट। तो मेरे ख्याल से स्वैप रेशियो की मदद से आपने ये निकाल लिया और वेट देख के आ गया जीरो पॉइंट फाइव वन, मतलब point five one, point one five is to one. Easy है सर, यहाँ तक तो हो जाएगा। अब आगे बात, पहले तो स्वैप रेशो मांगा था, स्वैप रेशो निकल गए। दूसरे नंबर पे what is the book value, EPS और MPS of Abhiman limited after merger, after acquisition of Abhishek. Assuming price earning ratio of Abhiman Limited remain unchanged and all assets and liabilities of Abhishek Limited are taken over at book value. इसमें एक समस्या है, बस सुनना ध्यान से। इसमें समस्या है बुक वैल्यू पर शेयर। आईसीएआई किसी और तरीके से करता है book value per share. Book value per share में दिक्कत जाएगी। Post merger book value per share, post merger EPS निकल जाएगा, पोस्ट मर्जर एमपीएस निकल जाएगा। वैसे तो ईपीएस और एमपीएस इजी है, मुझे क्या सिखाना इसमें, बुक वैल्यू। तो अब बात करते हैं book value per share, number of shares issued 1.5 lakh, इसमें कोई दिक्कत नहीं, 10 lakh. Sir book value per share merger के बाद कैसा निकाला जाएगा? कुछ नहीं करना है, अगर आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से, तो एक काम करो, आपको बहुत ज़्यादा टेक्निकल चीज़ों में नहीं घुसना है, इन सबको ऐड कर दो, मतलब 200 प्लस 800, मतलब सर ये नेटवर्थ को ऐड कर देना यार, यस, 1000 प्लस 600 मतलब 1600 लाख, नेटवर्थ आ गया 1600 लाख, दोनों को ऐड कर दो, divided by number of shares. यहाँ नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, 2 लाख, और नए शेयर्स इश्यू हो रहा है 1.5 लाख, तो डिवाइडेड बाय 1600 divided by 3.5, book value per share आ गया 457.1, सबसे आसान था। पर आईसीएआई ऐसे नहीं करता है सर, आईसीएआई कैसे करता है? वो बोलता है भाई एंट्री पास करो, नेटवर्थ डेबिट, सामने वाली कंपनी में नेटवर्थ कितने का है, मतलब नेट एसेट्स, सर ये 600 का। टू क्या करेंगे, शेयर कैपिटल, कितना शेयर इश्यू हो रहा है 1.5, कितने के 1.5 लाख शेयर ना यार, यस, कितने के हिसाब से, हम 100 रुपए के हिसाब से। यहाँ दिक्कत है, यहाँ वैसे फेस वैल्यू नहीं होना चाहिए, यहाँ होना चाहिए था market price, but institute face value पे ले रहा। मैंने एक आध एग्जांपल में हो सकता है कॉन्सेप्ट समझाने के चक्कर में यहाँ मार्केट प्राइस ले लिया, उसे इग्नोर कर देना, आपको यहाँ फेस वैल्यू ले रहा। मैं एंट्री की बात कर रहा हूँ, जनरल एंट्री क्या पास होगी। तो नेट एसेट डेबिट हो गया, तो इक्विटी शेयर कैपिटल कितने का, 150 लाख, और जो भी डिफरेंस आएगा वो रिजर्व में डाल देना। सामने वाली कंपनी के रिजर्व टेकन ओवर करने की जरूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिक आ जाता है। आप जानते हो अमलगमेशन में क्या होता है। टू मैंने क्या कर दिया, रिजर्व कितना, 450।
तो अब किया क्या, बोले इक्विटी शेयर कैपिटल दो लाख है और वन पॉइंट फाइव है, वन पॉइंट फाइव नए शेयर, और कितने का साढ़े तीन सौ लाख, तीन सौ पचास लाख का आ गया हमारा शेयर कैपिटल। रिजर्व हमारी कंपनी के ऑलरेडी कितने आठ सौ लाख के, और ये एंट्री पास करने से और कितने क्या आया क्या साढ़े चार सौ लाख के। इस तरह से सोलह सौ आया, आंसर वही आएगा। सर अगर हमको ऐसे नहीं करना तो ऐसे कर लेना, ज्यादा से ज्यादा आधा नंबर कटेगा, एक्सेप्टेबल है भैया। ये समझ में नहीं आ रहा, ज्यादा दिमाग मत सर, सबको ऐड करो, divided by number of share, ठीक। ओके सर आगे चले। यस, उसके बाद क्या मांगा, post merger EPS, sir combined earning divided by number of shares, और एमपीएस के लिए प्राइस अर्निंग रेशियो ये वाला यूज करना, तो पोस्ट मर्जर एमपीएस। ओके, अच्छा क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन चल रहा है, हाँ नहीं चल रहा है। तो सर ये वाला भी पार्ट हो गया, पॉइंट नंबर टू। आगे क्या मांगा है, calculate promoters revised holding in Abhiman limited. मतलब, मतलब, मतलब क्या हुआ सर, मतलब ये हुआ कि अमलगमेशन के बाद या फिर क्या बोलूं मर्जर के बाद प्रमोटर की होल्डिंग में चेंज हुआ है कि देखो भाई प्रमोटर्स के पास पहले कितने शेयर्स थे सर, एक लाख थे, और छह लाख में को आपने स्वैप रेशियो कितना है पॉइंट वन फाइव, तो पॉइंट नाइन शेयर और इश्यू किए पॉइंट नाइन लैक्स, तो टोटल मिलाकर प्रमोटर के बाद मर्जर के बाद कितने शेयर्स रहे वन पॉइंट नाइन लैक्स। टोटल कितने शेयर्स है दो और one point five, three point five lakh shares है टोटल मिला के, उसमें से वन पॉइंट नाइन प्रमोटर्स के पास है, तो fifty four point two eight percent आ रहा है, तो ज़्यादा सिंपल फिफ्टी फोर पॉइंट एट या टू नाइन, ठीक है जी। Free float market cap simple है। टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने थे साढ़े तीन लाख, ये किसके पास है प्रमोटर्स के पास, तो ये किसके पास है नॉन प्रमोटर्स, और इसको मल्टीप्लाई कर देना मार्केट प्राइस से, तो ये क्या आ जाएगा फ्री फ्लोट मार्केट कैप, ठीक। ये मांगा था क्या, आगे चले, ये भी हो गया, ये भी। अब यहाँ और क्वेश्चन बढ़ा है सर, इतना बड़ा क्वेश्चन आ सकता है कि आया हुआ है। Also calculate the number of shares, फिर से निकालना है नंबर ऑफ शेयर्स, तो नंबर ऑफ शेयर्स तो सर थ्री पॉइंट फाइव लैक्स है, ईपीएस निकालना है सर, ईपीएस फिर से निकालना है, yes. Book value per share भी निकालना, if acquisition of Abhishek limited, Abhiman limited issue कर रहा है बोनस शेयर दो के बदले में एक, दो के बदले में एक, तो सर बोनस शेयर्स कितने के होंगे, थ्री पॉइंट फाइव लाख पहले थे, Three point five divided by two, one point seven five lakh के बोनस शेयर इश्यू। तो सर उस हिसाब से अब नंबर ऑफ शेयर 3.5 प्लस 1.75, 5.25 लाख के बोनस, बोनस शेयर्स के बाद नंबर ऑफ शेयर्स हो गए। बोले इसके अलावा आपको जो 100 रुपए का शेयर है ना वो 5 रुपए में कन्वर्ट कर देना। मतलब सर 100 रुपए का शेयर 5 रुपए में, तो जो 100 रुपए का शेयर है उसके बराबर पाँच पाँच रुपए के 20 शेयर्स इंटू क्या कर देंगे सर 20। 5.25 लाख शेयर्स है सौ सौ वाले, उसको पाँच पाँच में कन्वर्ट करना, सीए लोग हो मेरे सामने, इंटू 20। तो सर उस हिसाब से 105 लाख शेयर्स हो गए। यस, 105 लाख शेयर कब के बाद, बोनस के बाद और स्प्लिट ऑफ करने, स्प्लिट अप करने के बाद, स्प्लिट करने के बाद क्या मांगा था, नंबर ऑफ शेयर्स, तो नंबर ऑफ शेयर्स तो आ गए 105। सर ईपीएस, ईपीएस सिंपल है, 80 और 80 कितना हो गया 60 लाख डिवाइडेड बाय 105 लाख, तो ईपीएस भी आ जाएगा। Book value per share, book value per share पहले नेटवर्थ कितना था 1600, बोनस इश्यू करने से रिजर्व कम हो जाता है, तो वही कुछ किया होगा मैंने, रिजर्व 175 लाख का कम हो जाएगा। ठीक है, नंबर ऑफ शेयर्स हो गया, बोनस शेयर हो गया, टोटल नंबर ऑफ शेयर्स और स्प्लिट करने के बाद 105 लाख शेयर, तो पोस्ट मर्जर, अ, बोनस के बाद का ईपीएस हो गया। अब देखो बुक वैल्यू पर शेयर मैंने कैसे निकाला, 105 लाख शेयर्स, 5 का 1, और 1250 लाख के रिजर्व थे। सर ये कहाँ से आया 1250, देखो ना भाई, देखो ये निकला था 1250 लाख के रिजर्व थे, उसमें से 175 लाख को आपने कैपिटलाइज कर दिया, 1075 लाख के रिजर्व थे, अल्टीमेटली 1600 का 1600 है, तो ये आ गया book value per share. Post merger MPS कैसे निकलेगा, ईपीएस को मल्टीप्लाई कर दो प्राइस अर्निंग रेशियो, तो वो मांगा ही नहीं है सर, कहानी खत्म। ईपीएस निकाल लिया, बुक वैल्यू पर शेयर निकाल लिया और नंबर ऑफ शेयर्स निकाल लिया। क्वेश्चन बहुत अच्छा है, एक बार करने का बनता है, वीडियो पॉज कीजिए और बनाइए, सही रिवीजन तो यही है बेटा। ओके चलिए जी आगे। 31 वैसे ही है, टी वाई के 18 लिखा है, चाहो तो प्रैक्टिस करना तो इस क्वेश्चन पे प्रैक्टिस कर सकते हो। मैं कट कर रहा हूँ इसको, तो मैंने होमवर्क वैसे भी दिया।
Question number twenty nine T Y K nineteen लिखा हुआ है, इसका मतलब समझ रहे हो, एक क्वेश्चन बिल्कुल बनाने का बनता है। अगर आप कहोगे कि हम एक भी नहीं बना रहे हैं भैया कैसे होगा, बनाना पड़ेगा आपको। एक क्वेश्चन बनाओगे जो मैंने बन, समझाया ना वही बना लेना एटलीस्ट। टी वाई के नाइनटीन कट कर दिया, रिपीट क्वेश्चन है। टी वाई के थर्टी टू ये भी कट कर दिया, सॉरी थर्टी टू, लेकिन ये टी वाई के सेवनटीन, मतलब यार चार पांच क्वेश्चन इसी कॉन्सेप्ट पे डले हुए हैं। दो तीन तो बनाने का बनता है, एक दो तो बना, एक तो बना लो भाई, बना लो बना लो, कॉपी उठाओ पेन उठाओ, प्रॉपर प्रेजेंटेशन के साथ बनाओ, ज़्यादा मजा आएगा। ओके क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है सर, तैयार हो पढ़ने के लिए? पढ़े। ओके ठीक है, Intel limited promoted by transnational company is listed on stock exchange. Intel limited का प्रमोटर, इंटेल लिमिटेड कोई कंपनी है और उसके कोई प्रमोटर्स हो गए, प्रमोटर का नाम है ट्रांसनेशनल कंपनी, ठीक है, और जो इंटेल लिमिटेड है वो स्टॉक एक्सचेंज लिस्टेड है। The value of floating stock, floating का मतलब सर फ्री फ्लोट, फ्लोटिंग स्टॉक का वैल्यू मतलब सर ये free free float market cap दिया है 45 करोड़ और मार्केट प्राइस है 150। तो सर नंबर ऑफ शेयर्स निकल सकते हैं जो नॉन प्रमोटर्स के पास। लैक्स, लैक्स में कर लूँ कि कन्वर्ट? यस सर, 45 करोड़ को मैंने लैक्स में कन्वर्ट कर दिया तो 4500 लाख और एक शेयर 150 के, मतलब जो प्रमोटर नहीं है, फ्री फ्लोट है, उनके पास नंबर ऑफ शेयर्स ऑलरेडी कितने हैं? 30 लाख। इसमें कोई दिक्कत की बात है क्या? ओके, यहाँ तक है। कैपिटलाइजेशन रेट दिया 20%, पता नहीं क्यों दिया, वो बाद में सोचे। आगे बढ़ रहे हैं। तो promoter holding is to be restricted to 75%। Promoter ने होल्ड कर रखा, पता नहीं कितना परसेंट होल्ड, ये मिसप्रिंट था ओरिजिनल क्वेश्चन, फिर बाद में इंस्टीट्यूट ने सुधारा, पेपर में आ गया था, ये प्रिंट ही नहीं हुआ था, बाद में इंस्टीट्यूट ने सुधारा, कहा कि यार हमसे भूल हो गई थी, बाद में उन्होंने लिख दिया नोट में कि ऊपर ही लिखा होना चाहिए, उसमें लिखा था कि प्रमोटर के पास होल्डिंग है अस्सी परसेंट। अब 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 यहाँ जुगाड़ हो सकता तो प्रमोटर के पास, मतलब ये ट्रांस इंडिया कंपनी के पास होल्डिंग है अस्सी परसेंट, मतलब ये तीस लाख जो है वो कितने परसेंट के बराबर है? बीस परसेंट के। तो total number of shares company में कितने हैं? एक सौ पचास लाख।
और प्रमोटर के पास है 80 परसेंट, मतलब प्रमोटर के पास कितने नंबर ऑफ शेयर्स है? 120 लाख। तो प्रमोटर्स के पास अभी देखा जाए तो 80 परसेंटेज होल्ड करके रखा है प्रमोटर ने, ठीक है। अब यार स्टॉक एक्सचेंज के नियम के अनुसार इन्होंने कहा कि प्रमोटर की होल्डिंग 80 परसेंट, मतलब यार वो क्या फ्रीली ट्रेड हो पा रहा है मार्केट में? बोले नहीं, बोले प्रमोटर आप अपनी होल्डिंग कम कीजिए, 80 प्रतिशत से आप 75 परसेंट कीजिए। लिस्टिंग रिक्वायरमेंट यही था। The board of directors have decided to fall in the line to restrict the promoter holding to 75% by issuing, बोले बोनस शेयर इश्यू करेंगे हम माइनॉरिटी शेयर होल्डर को और same price earning ratio maintain करेंगे। मतलब सर कैसे कम करेंगे मैं आपको समझा। टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने? 150 लाख, उसमें से प्रमोटर के पास है 120 लाख और माइनॉरिटी के पास है 31 लाख। सवाल ये 80 परसेंट को हमें कितना करना है? 75 परसेंट कैसे कर सकते सर? ये अपने शेयर्स बेच दे और ये बोले हम बेचेंगे नहीं, हमारा तो 120 लाख का 120 लाख रहेगा, हम बेचेंगे नहीं। करे तो क्या करें, इनको और शेयर इश्यू खरीद कर दीजिए। ये बोलते हैं हम पैसे में खरीदेंगे नहीं, या फ्री में ले लो, बोनस के रूप में ले लो। तो हमारे पास एक ही तरीका है कि इतने बोनस शेयर्स इसको इश्यू कर दिया जाए, इतने, ताकि ये 80 की जगह कितना हो जाए, 75, इनका परसेंटेज बढ़ जाए। कैसे करो? और टोटल में तो बढ़ेगा। सुना सुना वो क्या कहना चाहता, बोले टोटल में बढ़ेगा क्योंकि बोनस शेयर इश्यू हो रहा है, इनको नहीं देंगे, इनको 120 लाख का 120 लाख, इनको हम बोनस दे देंगे और इतना बोनस देंगे कि इनका 75 परसेंट हो जाए और ये 25 परसेंट हो जाए। क्या किया गया? बोले 120 लाख जो है ना, इसको ये तो चेंज नहीं होगा। बोले मान लो कि ये 75 परसेंट है तो टोटल कितने होना चाहिए हिसाब किताब? तो बोले टोटल होना चाहिए 160 लाख शेयर्स। तो 150 है मतलब बोले 10 लाख शेयर और इश्यू करना पड़ेगा किसको? माइनॉरिटी को। माइनॉरिटी मतलब नॉन प्रमोटर्स होल्डिंग। 10 लाख शेयर्स कितने के बदले में? बोले 30 लाख के बदले में। तो क्या रेशो निकल गया? यस। कितना शेयर इश्यू करेंगे? एक, कितने के बदले में? तीन के बदले में, वही मांगा था पहले। बताओ बोनस रेशो क्या है? बेहतरीन क्वेश्चन है। दूसरा MPS after issue of bonus share, MPS चाहिए और शब्द लिखा है कि same price earning ratio maintain रहेगा। बहुत अच्छा पॉइंट है ये, same price earning ratio maintain मतलब सर हमको ईपीएस चाहिए, EPS into price earning ratio, तो एमपीएस से जाएगा। अब यार प्रॉब्लम ये है कि हमको ईपीएस नहीं मालूम। सर हमको एमपीएस मालूम है ना, पर प्राइस अर्निंग रेशो नहीं मालूम ना। बेटे ये दिया है।
कैपिटलाइजेशन रेट को बोलते हैं केई। और सर केई का एक फॉर्मूला क्या होता है मालूम है? One divided by price earning. ओहो, तो भाई साहब इन लोगों ने क्या घुमाया है जबरदस्त, और घुमाया है कि वन डिवाइडेड बाय केई से इन्होंने निकाला प्राइस अर्निंग रेशियो, ठीक है। और फिर 150 एमपीएस और प्राइस अर्निंग उससे निकल गया हमारा ईपीएस, और ईपीएस को मल्टीप्लाई किया नंबर ऑफ शेयर्स से, तो ये आ जाएगा अर्निंग्स। पहले का पहले 150 लाख शेयर थे और ईपीएस था 30, तो सर 4500 लाख अर्निंग्स आ गए। और 4500 को 160 से, क्योंकि bonus share, bonus share issue हुआ, तो फिर हमने निकाला कि बोनस के बाद का ईपीएस और प्राइस अर्निंग रेशो, तो ये आ गए 140.625। बेहतरीन, दिमाग चलाना पड़ेगा इसके लिए। उसके बाद क्या मांगा भाई सर? उसके बाद मांगा फ्री फ्लोट मार्केट कैप। तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो गए थे? तीस दस चालीस है ना, चालीस लाख इंटू एक सौ चालीस पॉइंट सिक्स टू फाइव। ये सिंपल है, इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं था। ये वाला पॉइंट अच्छा है, इसको भी एक बार करने का पक्का पक्का बनता है। 53 की ज़रूरत नहीं है, रिपीट ही क्वेश्चन हुआ। क्वेश्चन नंबर 33 देखना पड़ेगा, यह है टी वाई के थर्टी वन, टी वाई के थर्टी पढ़े। अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। देखा, the equity share of X Y Z are currently, बोले शेयर का प्राइस अभी कितना है भाई? चौबीस रुपये, ठीक है। X Y Z has number of shares कितने हैं एक्स वाई जेड के? दस लाख शेयर्स है, उसमें से प्रमोटर ने चालीस परसेंट मतलब चार लाख शेयर्स प्रमोटर ने हो के रखा है। खैर सामने वाली कंपनी में टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? दस लाख, और एक शेयर की प्राइस कितनी है? चौबीस रुपये। पी क्यू, ये मैंने लिखते हुए भी चला। एक्स वाई जेड में दस लाख शेयर्स है, एम पी एस है चौबीस, उस हिसाब से मार्केट कैप है दो सौ चालीस लाख, उसमें से प्रमोटर के पास कितने शेयर्स हैं? चार लाख। यहाँ तो कोई दिक्कत है? मतलब पी क्यू आर लिमिटेड है, एक कंपनी है जिसका नाम है पी क्यू आर, और वो खरीदना चाहती है एक्स वाई जेड को।
और प्रेजेंट वैल्यू ऑफ सिनर्जी है 80 लाख। इसका मतलब समझने की कोशिश करना, इसका मतलब, इसका मतलब है कि यार इस कंपनी में कुछ ऐसा है कि अगर हम इसको खरीद ले तो ये जो कमा रहे हैं ना इससे ज्यादा हम कमा कर देंगे, और उन सब का प्रेजेंट वैल्यू, अर्निंग का प्रेजेंट वैल्यू कितना निकला, 80 लाख। तो इसमें 80 लाख की सिनर्जी है। It means अगर मुझे इस कंपनी के लिए पैसे देना है ना तो मैं सिर्फ 240 लाख नहीं दूँगा, मैं मैक्सिमम कितना दे सकता हूँ जितना इससे मुझे फायदा होगा। और मुझे अभी के अभी ये फायदा दिख रहा है 240 लाख, ये, ये तो एक्चुअल प्राइस है, और 80 लाख का सिनर्जी है, मतलब सिनर्जी मतलब इससे भी ज्यादा। इसके अलावा ये तो कहानी खत्म हो गई, पर और बता रहा है, बोले further P Q R feels that management of X Y Z, जो प्रमोटर है ना उसकी बात कर रहा हूँ, जो एक्स वाई जेड का मैनेजमेंट है उनको भैया ज्यादा सैलरी वगैरह दी जा रही है। पी क्यू आर सोच रहा भैया ये तो ठीक है 80 लाख, इसके अलावा उसका ध्यान और भी गया किस पे, मैनेजमेंट पे, भाई इनको बेकार में यार पैसे देना है, और जो पैसा दे रहा है उसका सेविंग 4 लाख रुपए पर एनम है, और उन सबका प्रेजेंट वैल्यू निकाला तो आ गया 30 लाख। अब पी क्यू आर सोच रहा अगर हम होते ना तो हम इस कंपनी को क्या से क्या बना देते, उसकी वजह 240 लाख तो ठीक है, 80 लाख तो इसमें ऑपरेटिंग सिनर्जी है, मतलब यार इस, इस बिजनेस को मैं करूँ तो मैं 80 लाख एक्स्ट्रा। और सुनो इसके अलावा जो प्रमोटर जो मैनेजमेंट है ना, ये इनको भाई साहब को बेकार में सैलरी वगैरह बहुत दे रही है, इनको मैं शायद हटा देता तो 30 लाख का ये भी मेरा सेविंग्स होता। अगर मैं कहूँ तो ये जो 10 लाख शेयर्स है ना, 10 लाख शेयर्स, इसकी वैल्यू टोटल 10 लाख की शेयर्स की वैल्यू मेरी नजरों में मैक्सिमम, एक तो ये तो है ही है, साथ में 80 लाख और जोड़ दीजिए और साथ में 30 लाख और जोड़ दीजिए, ये है actual value. Following additional information, EPS, PQR का ईपीएस दिया हुआ है, नंबर ऑफ शेयर्स दिए हुए हैं और मार्केट प्राइस भी दिया हुआ है, तो मार्केट प्राइस भी एमपीएस डिवाइडेड बाय ईपीएस किए तो प्राइस अर्निंग रेशियो आ गया। तो मांग क्या रहे हो sir, what is the maximum price per equity shares which PQR limited can offer to pay for XYZ। कहना क्या चाहता है वो आपसे ये बोल रहा है कि मैं हूँ पी क्यू आर और मुझे एक्स वाई जेड को खरीदना तो मैं मैक्सिमम कितना दे सकता हूँ, मुझे फायदा, ये तो देने का बनता ही है, एक्चुअल वैल्यू है इसकी 80 lakh present value of synergy और 30 लाख आपका वो मैनेजमेंट को हटाता तो उससे भी फायदा हो जाता, और डिवाइडेड बाय 10 लाख तो मैं मैक्सिमम दे सकता हूँ 35, मैं मैक्सिमम दे सकता हूँ।
ठीक। What is the minimum price per equity share of which the management of XYZ Limited will be willing to offer their controlling interest? मतलब क्या पूछ, वो पूछ रहा भैया सर आप प्रमोटर हो, प्रमोटर आप मैनेजमेंट हो जिनके पास चार लाख शेयर्स हैं, चार लाख। चलो आपसे ये बोला जाता कि चलो चार लाख शेयर कंट्रोलिंग इंटरेस्ट, चार लाख शेयर अगर हम खरीदते हैं कितना पैसा लोगे? उन्होंने कहा सर पैसे की बात बिल्कुल सिंपल, एक शेयर की प्राइस चल रही है चौबीस रुपए, ये तो आपको देना ही पड़ेगा। आपको मिनिमम कितना चाहिए? बोले बता रहे ना, बता रहे चौबीस रुपए तो हमको चाहिए चाहिए। साथ में क्योंकि हम आपको शेयर्स बेच देंगे कंट्रोलिंग इंटरेस्ट, तो ये जो तीस लाख का हमें नुकसान भी तो हो रहा है, हमें ये भी चाहिए। मतलब हमें जो टोटल पैसे चाहिए चार लाख इंटू चौबीस प्लस तीस लाख ये चाहिए। और बोले ये वाली, ये वाली सिनर्जी से हमको मतलब नहीं है, ये हमको, हमको जो लॉस हो रहा हमको मिलना चाहिए। वही पूछ रहा कि बताइए मिनिमम वो लोग कितना चाहेंगे जो उनको लॉस हो रहा है, चार लाख इंटू चौबीस और तीस लाख ये डिवाइडेड बाय उनके पास है चार लाख शेयर, तो मिनिमम वो कितना चाहिए उनको चाहिए thirty one point five zero. Question अच्छा थर्टी फाइव बैंक वाला क्वेश्चन छोड़ो, बैंक वाला क्वेश्चन ये वाला नहीं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स करना जरूरी है क्योंकि बैंक के मर्जर के टोटल मिलाकर दो क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन में आपको एक क्वेश्चन करना ही पड़ेगा और ये वाला करना, ये आपके ए एफ एम मॉड्यूल का भी है, टी वाई। तो ये जो बैंक वाले क्वेश्चन है ना, ये बहुत फेमस क्वेश्चन है। इसमें एक स्वैप रेशियो में दिक्कत आती है, एक उल्टा है और उल्टा होने का वजह भी। तो पढ़ूँगे क्वेश्चन, बात समझ में आएगी। During the audit, during the audit of we bank, RBI suggested that the bank should either merge with another bank or may close down. एक बैंक है जिसका नाम है वीक बैंक, नाम से ही लग रहा कमजोर है बहुत, और या तो भैया किसी और के साथ मर्ज हो जाओ या तो इसे बंद कर दिया जाए। एक बैंक आई जिस बैंक का नाम है स्ट्रॉन्ग बैंक, उन्होंने एक प्रपोजल सबमिट किया कि हम वीक बैंक को खरीदना चाहते हैं और रेलिवेंट इंफॉर्मेशन आपको दिया हुआ है, और रेलिवेंट इंफॉर्मेशन में ग्रॉस एनपीए दे रखा है। एनपीए अच्छा होता है कि बुरा? सर एनपीए भी खराब है, हम तो बैंक ऑडिट करते हैं सर। नॉन परफॉर्मिंग एसेट, देखो इसमें पैसा सर, नॉन परफॉर्मिंग एसेट मतलब पैसा डूबने वाला है ऐसा समझ। तो इसमें लग रहा है कि चालीस परसेंट बैड डेट्स है, बैड डेट्स बोल दूं अभी रफली, यस सर चालीस परसेंट। और स्ट्रॉन्ग बैंक कितनी अच्छी है, इन्होंने सोच समझ के एडवांसेस बांटे होंगे सिर्फ पाँच परसेंट।
और इसके अलावा, इसके अलावा capital adequacy ratio, CAR, sir capital adequacy ratio यहाँ कितना है पाँच परसेंट और यहाँ कितना है sixteen percent. Sir capital adequacy ratio का फॉर्मूला इन्होंने दिया capital divided by risk weighted asset, capital divided by risk weighted asset, ठीक, इंटू हंड्रेड कर दूं, इंटू हंड्रेड। क्या कहना चाहता है, मान लो यार कैपिटल जो है वो है तीन सौ और रिस्क वेटेड एसेट है एक हजार, टोटल इंटू हंड्रेड, तो बोलो कितना परसेंट सर, तीस परसेंट। और ये मन से लिखा, मन से। और किसी कंपनी में सर सौ डिवाइडेड बाय एक हजार इंटू हंड्रेड, तो कितना परसेंट, दस परसेंट। सवाल ये है कि कैपिटल यहाँ और यहाँ, यहाँ टोटल एसेट में हमारा डेट को अलग कर दो, सिर्फ हमारा कैपिटल कितना तीस परसेंट और यहाँ टोटल एसेट में कैपिटल कितना है सिर्फ दस परसेंट। मतलब जितना एसेट्स है उसमें तीस परसेंट है सर, तीस परसेंट हम बहुत अच्छे हैं क्योंकि जितनी भी एसेट्स है हमने ही कंट्रीब्यूट किया। तो अगर मैं कहूं कि ratio CAR capital adequacy ratio का परसेंटेज जितना ज्यादा है उतना अच्छा है, क्योंकि रिस्क वेटेड एसेट है, जितना रिस्की एसेट है, रिस्क है ना यार, रिस्क है तो रिस्क वाली एसेट में हमारा ही तो पैसा लगा हुआ है। बस ये बताने की कोशिश कर रहा। खैर मैं बैंकिंग नहीं पढ़ा रहा हूँ, बैंकिंग आपको आता है अच्छे से सी एंटर में। मेरा बस इतना कहना कि स्ट्रॉन्ग बैंक बहुत अच्छी कंडीशन में है, इनके पास खुद का क्या, जितना रिस्की एसेट है ना सोलह परसेंट खुद का कैपिटल है उसमें, और इसमें से पांच परसेंट एमपीएस दिया हुआ है और book value per share, book value per share ये निकालना पड़ेगा। और स्टॉक एक्सचेंज में ये इरेगुलर ट्रेड होता है और ये फ्रिक्वेंट ट्रेड होता है। अब जो स्वैप रेशियो निकालना है तो स्वैप रेशियो उन्होंने कहा कहना ग्रॉस एनपीए के बेसिस पे निकालना है, कार के बेसिस पे निकालना है, एमपीएस के बेसिस पे निकालना और वेट दे रखा है और बुक वैल्यू पर, बुक वैल्यू पर शेयर हमको नहीं मालूम, बाकी सारी चीजें तो दिया हुआ है। अब बुक वैल्यू पर शेयर निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, नेटवर्थ। ये है भाई नेटवर्थ। पर दिक्कत क्या है, एक मिसलेनियस एक्सपेंसेस भी है, प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस, तो वो आपको माइनस करना पड़ेगा। रिजर्व का मतलब क्या होता है मालूम ना, दिस माइनस दिस, ये होता है रिजर्व एक्चुअल। तो अब मैंने क्या किया होगा, एक सौ पचास प्लस अस्सी माइनस पचास, बुक वैल्यू पर शेयर निकालना है। तो बुक वैल्यू पर शेयर मैंने इस तरह से किया गया, net worth divided by number of shares. Number of shares कैसे पता लगे, नंबर ऑफ शेयर्स दस रुपए का एक, तो यहाँ नंबर ऑफ शेयर्स है पंद्रह और यहाँ कितना है पचास।
पंद्रह और पचास, पंद्रह और पचास से डिवाइड किया तो ये आ गया बुक वैल्यू पर शेयर। अब हमको क्या निकालना है? हमको निकालना है स्वैप रेशियो। किस किस बेसिस पे? बुक वैल्यू पर बेस, बेसिस पे। और मैंने कहा वेंडर कंपनी ऊपर रहेगा और हमेशा परचेसिंग कंपनी नीचे रहेगा। अगर इस बेसिस पे निकालो तो 120 डिवाइडेड बाय 12, सर 120 नहीं 12 डिवाइडेड बाय, ठीक, ऐसे इसका निकालते जाना। एमपीएस के बेसिस पे कैसे निकलेगा सर? 12 डिवाइडेड बाय 96, सर कार के बेसिस पे 5 डिवाइडेड बाय 16। बस अब ध्यान से समझने की कोशिश करना। यहाँ gross NPA, NPA non performing asset बहुत ज्यादा है किसी कंपनी का तो अच्छा है कि बुरा? सर बुरा। अगर मैं आपको शेयर देने की कोशिश करूं, मैंने समझाया था कॉन्सेप्ट लॉजिक समझ, ये सब फायदे की चीज है। कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो ज्यादा होना चाहिए, अच्छी बात है। मार्केट प्राइस ज्यादा होना चाहिए, जितना ज्यादा अच्छी बात है। बुक वैल्यू पर शेयर ये भी ज्यादा होना चाहिए, ईपीएस ये भी ज्यादा होना चाहिए, लेकिन एनपीए ज्यादा नहीं होना चाहिए। ज्यादा होगा तो दिक्कत है, कम होना चाहिए। बात समझने की कोशिश करो। मैं आपसे कहता हूं कि मैं स्वैप रेशियो निकाल रहा हूं, मैं देख रहा हूं कि एक शेयर के बदले में कितने शेयर्स। हालांकि मैंने कहा वेंडर कंपनी ऊपर है, अगर मैं 40 डिवाइडेड बाय 5 लिखता हूं, जैसे बाकी जगह कर रहा हूं, 40 डिवाइडेड बाय 5, तो सर इसमें कितने शेयर्स इश्यू हो गए? 40 डिवाइडेड बाय 5, मतलब सर हम 8 शेयर इश्यू करेंगे। ठीक ठीक। अगर मैं, अगर मेरा ग्रॉस एनपीए इस कंपनी का 40 नहीं होता, 80 होता, तो क्या हम 16 शेयर इश्यू करते? मतलब यार ग्रॉस एनपीए ज्यादा होगा तो यार हम और ज्यादा इश्यू करेंगे। मतलब यार कुछ भी बात हो रही है। इसका मतलब ये है कि अगर आप बर्बाद हो रहे हो, आप और बर्बाद हो रहे हो तो हम आपको और शेयर देंगे, बेकार की बात है। मैं बस ये कहना चाहता हूं कि एनपीए एक टाइप का लॉस है, बाकी सारी चीजें प्रॉफिट है। तो formula vendor company divided by purchasing company होता है, लेकिन ग्रॉस एनपीए में कभी भी, क्योंकि एक प्रकार का लॉस है, तो फॉर्मूला आपको उल्टा लिखना पड़ेगा, purchasing company divided by vendor company. बस ये एक स्पेशल चीज है इसमें, वही मैंने यहाँ समझाया है फाइव बाय फोर्टी। उसके लिए यहाँ एक नोट लिखा, जहां भी लॉस होगा स्वैप रेशियो कैलकुलेशन ऐसा होगा उल्टा, purchasing company divided by vendor. बाकी ये सब ठीक है। तो स्वैप रेशियो आ गया point one seven five is to one. तो सामने वाली कंपनी में नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं सर? सामने वाली कंपनी में नंबर ऑफ शेयर्स है, नंबर ऑफ शेयर्स है 15 लाख, तो 15 लाख इंटू point one seven five, तो इतने शेयर्स इश्यू किए जाएंगे टू पॉइंट सिक्स टू फाइव। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? मजा आ गया, चलिए आगे।
क्या लगता है टाइम लग रहा है? हाँ भाई मैं नहीं करवा रहा हूँ, मैं ऐसे ही करवाऊंगा। अब खत्म, आखिरी वीडियो चल रहा, आखिरी, आखिरी लेक्चर चल रहा। पार्ट वन आज डाल दूंगा, पार्ट टू कल डाल दे। मैं अभी सोच रहा हूँ, सोच रहा हूँ, अभी आगे चलते हैं। ये दो घंटे से ज़्यादा का वीडियो मैं बनाता नहीं हूँ। ओके सर आगे चलते हैं, आगे आगे आगे। मांगा क्या है भाई? तो क्या है, मैंने तो पढ़ा ही नहीं। सर पहले नंबर पे तो स्वैप रेशो मांगा है, दूसरा नंबर ऑफ शेयर्स ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब बनाना है बैलेंस शीट। इस बैलेंस शीट को देखकर बैलेंस शीट तो इन दोनों को जोड़ते जाए। पहले एसेट साइड का लिखे कि सर यस सर, दोनों को जोड़ दिया पच्चीस सौ और चार सौ। सर बैंक भी जोड़ दिया दो हज़ार। सर ये इन्वेस्टमेंट भी जोड़ दिया, एडवांसेस भी जोड़ दिया, इन्वेस्टमेंट हो गया, एडवांसेस हो गया, और सर अदर एसेट भी जोड़ दिया, और सर प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस को नहीं लिखा। इधर चलो लायबिलिटी में अदर लायबिलिटी भी जोड़ दिया, डिपॉजिट्स भी जोड़ दिया। अब एक बात बची हुई है, एक और दिक्कत है, वो दिक्कत मैं आपको समझा। अब दिक्कत क्या है बेटे, शेयर कैपिटल। शेयर कैपिटल मैंने कहा इसमें एंट्री पास होती है, तो हमने एंट्री तो सीख रखा है, तो एंट्री मैंने कहा सामने वाली कंपनी की नेट एसेट ले लेंगे हम, net worth. Yes sir, net worth कितना निकला था 125, 80 माइनस 50, 150 प्लस 80 माइनस 50। सामने वाली कंपनी की नेटवर्थ आ गई सर 180। और बदले में क्या इश्यू करेंगे सर, शेयर कैपिटल, और कितने शेयर इश्यू हो रहे हैं 2.625, और इनटू हम यहाँ फेस वैल्यू लिखते हैं 2.625 इंटू 10, तो सर 26.2। और डिफरेंस कहाँ डालते थे, जनरल रिजर्व में, बट यहाँ इन्होंने कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफ़र किया है माइनस एक सौ अस्सी, और कैपिटल रिजर्व में डाल दिया है 153.75। मैं कुछ नहीं कर सकता, amalgamation in the nature of purchase बोलूँ तो चलेगा। ओके, और ये 153.75 यहाँ, बाकी नंबर ऑफ शेयर्स 50 और ये है, ये तो पता लग गया, और साथ में रिजर्व एंड सरप्लस सिर्फ इसका आना था इसी। तो ये एक दिक्कत है, ऑब्जेक्शन ले सकते हो, ले लो, पर इन्होंने कैपिटल रिजर्व में डाला, कैपिटल रिजर्व में डालना पड़ेगा। ओके सर, तो सर बैलेंस शीट भी, ओके बैलेंस शीट भी बन गया। आगे चले, ये परचेस मेथड की मैंने एंट्री पास करवा के बताया था। कार और ग्रॉस एनपीवी निकालना है मर्जर के बाद, मर्जर के बाद निकालना है ग्रॉस एनपीए और कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो। तो पहले कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो, कैपिटल पहले का हमको मालूम है वीक का 180। कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो का फॉर्मूला क्या है sir? Capital divided by risk weighted asset. तो मर्जर के बाद का क्या कैपिटल पता है? हाँ सर, मर्जर के बाद का कैपिटल तो हमको पता है। कैसे पता भैया जरा बताओगे? सर सिंपल है, दिख तो रहा है मर्जर के बाद का कैपिटल, यही तो होता है सर मर्जर के बाद का कैपिटल। जोड़ लीजिए, रिजर्व को भी जोड़ना पड़ेगा। पाँच सौ छब्बीस पॉइंट टू फाइव प्लस पचपन सौ plus one fifty three point seven five, sir ये आ गया छः हज़ार एक सौ अस्सी। ये है मर्जर के बाद का टोटल कैपिटल। ये ओहो कहाँ गया, छः हज़ार एक सौ अस्सी। लेकिन हमको रिस्क वेटेड एसेट नहीं मालूम ना, कैसे? तो भाई आपको मर्जर के पहले का कैपिटल मालूम है क्या? यस। मर्जर के पहले का कार मालूम है क्या? यस। तो क्या कार पता है? यस सर, पाँच परसेंट। क्या कैपिटल पता है? यस। तो क्या इससे रिस्क वेटेड एसेट निकल जाएगा? यस। एक सौ अस्सी डिवाइडेड बाय पाँच परसेंट, छत्तीस सौ छह हजार डिवाइडेड बाय सोलह परसेंट, इन दोनों को जोड़ दिया तो मर्जर के बाद का रिस्क वेटेड एसेट आ गया। अब मैं कहा छह हजार एक सौ अस्सी जो है वो है capital of forty one one hundred जो है ये है क्या है? Risk weighted asset. तो अब तो निकल जाएगा कार, और निकाल लिया हमने और ये निकल गया फिफ्टीन पॉइंट जीरो। ऐसे एनपीए किस पे निकाला जाता है? एडवांसेस, और एडवांसेस तो हमको पता है पहले से। यस सर, ठीक है, एडवांसेस इन दोनों के पता है और इनका एनपीए पता है, तो बैड डेट्स निकल गया और बैड डेट्स को हमने जोड़ दिया 2750 और एडवांसेस को भी जोड़ दिया। अगर परसेंटेज में निकालना है तो परसेंटेज में भी। ठीक है सर, अच्छा क्वेश्चन है। ओके सर, इसको भी एक बार बनाना पड़ेगा कि हाँ जी। ओके, अभी एक कॉन्सेप्ट है वो है maximum exchange ratio, minimum exchange ratio. तो कौन है नेल्सन मॉडल भी बोलते हैं, पर हमारी बुक में ये शब्द यूज नहीं किया, तो मैं मैक्सिमम और मिनिमम एक्सचेंज रेशियो बोलूं तो भी बात बन सकती। तो मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो और मिनिमम एक्सचेंज रेशियो पूछता है कि मैक्सिमम पूछेगा क्या, लैंग्वेज सुनना ध्यान से। लैंग्वेज ऐसी चलती है कि मैं सामने वाली कंपनी को खरीद रहा हूं, ठीक, तो मैं मैक्सिमम सामने वाली कंपनी को कितना दे सकता हूं, मेरे शेयर होल्डर, मेरी, मैं परचेसिंग कंपनी, मेरे शेयर होल्डर मैक्सिमम कितना एक्सेप्टेबल है, मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो कितना एक्सेप्टेबल है, किसके पॉइंट ऑफ व्यू से बात करोगे, purchasing company. Purchasing company maximum कितना दे सकती है।
और वेंडर कंपनी के एंगल से क्या बात होगी? वेंडर कंपनी मिनिमम कितना एक्सेप्ट करेगी, उससे कम नहीं, उससे कम नहीं, और परचेसिंग कंपनी इससे ज्यादा नहीं, तो वो निकालने के लिए आता है मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो और मिनिमम एक्सचेंज रेशियो, इससे ज्यादा नहीं, इससे कम नहीं। ठीक है, ओके। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, बात शायद समझ। एग्जाम्पल नंबर टू लिया होगा हमारी बुक में, एक बार देखते हैं। सर नंबर ऑफ शेयर्स मालूम है, ए लिमिटेड बी लिमिटेड के ईपीएस मालूम है, एमपीएस मालूम है, प्राइस अर्निंग मालूम है, अर्निंग आफ्टर टैक्स मालूम है। Minimum exchange ratio acceptable by A limited, A limited का मतलब किस किस बात हो रही है सर? परचेसिंग। अब देखो मैंने मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो की मैंने बात, ए लिमिटेड मैक्सिमम कितना देगी? ए लिमिटेड मैक्सिमम इतना देगा कि मर्जर के बाद शेयर का प्राइस गिरना नहीं चाहिए। मतलब सर मर्जर से पहले नब्बे रुपए था तो मर्जर के बाद भी नब्बे रुपए होना चाहिए। और स्वैप रेशियो को आप एक्स मान लेना, इक्वेशन आपको बनाना। कैसे किया मैंने? कंबाइन अर्निंग और नंबर ऑफ शेयर्स ये एक लाख है और ये कितना है चालीस हजार, यहाँ एक्स, और पोस्ट मर्जर एमपीएस निकालना है तो प्राइस अर्निंग रेशियो से तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और प्राइस अर्निंग रेशियो यहाँ दिया रहेगा। सर यहाँ तो नहीं दिया, यहाँ नहीं दिया, यहाँ क्वेश्चन में बताएगा कि प्राइस अर्निंग रेशियो क्या होगा करके। That's it. Post merger price earning ratio वो बताएगा, मैंने छह या तीन नहीं लिया, ये क्वेश्चन में बताएगा, बस इसके हिसाब से निकाल लेना तो आंसर आ जाएगा पॉइंट एट। सिंपल से एक सेंटेंस याद रखना कि मर्जर के पहले का जो एमपीएस है, मर्जर के बाद का भी हमारी कंपनी, हम कौन है? परचेसिंग कंपनी, हमारा एमपीएस उतना ही रहना, दैट्स इट। ऐसे ही बी लिमिटेड क्या सोचेगी? बी लिमिटेड ये सोचेगी भैया मर्जर के पहले हमारा एमपीएस कितना था, बोले ट्वेंटी सेवन, तो मर्जर के बाद भी ट्वेंटी सेवन ही होना, उसमें भी इक्वेशन बनाया होगा हमने। कम से कम बी लिमिटेड को इतना मिलना चाहिए कि मर्जर के बाद प्राइस कम नहीं होना चाहिए, और प्राइस कितना है ट्वेंटी सेवन, सेवन कहाँ से निकला मालूम सर? ट्वेंटी सेवन। अब कंबाइन अर्निंग हमको मालूम है, नंबर ऑफ शेयर्स भी मालूम है, ओके। ये एक्स है, एक्स मतलब स्वैप रेशियो, और यहाँ पांच लिखा, पांच क्या है? प्राइस अर्निंग रेशियो, और ये एक्स लिखा वापस। सर एक्स क्यों लिखा? क्योंकि बेटे ये आ गया मेरा मार्केट प्राइस, लेकिन कभी भी हम इक्विवेलेंट निकालते, ये आपको पता रहना चाहिए। मर्जर के बाद जो एमपीएस निकलता उसको हम मल्टीप्लाई करते हैं स्वैप रेशियो से, तो ये आता है इक्विवेलेंट एमपीएस, जो कि मर्जर के पहले के एमपीएस के बराबर होना चाहिए। जब भी वेंडर कंपनी के एंगल से बात होगी आपको इक्विवेलेंट एमपीएस निकाल, ठीक है। अब तो इक्वेशन सॉल्व कर लोगे, point three two eight five, कुछ स्पेशल नहीं है। अब सोचोगे nil and maximum exchange ratio minimum exchange ratio वाला कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया, समझने वाला कुछ है नहीं है भाई, सिंपल सर मैंने एक इक्वेशन बनाया हूँ, उसको सॉल्व कर लें। क्वेश्चन नंबर टू देखे कि एक बार, यस सर।
Question number two, ABC limited इसको खरीदने का सोच रहा है एक्स वाई जेड, मतलब सर ये हो गई परचेसिंग कंपनी, ये हो गई वेंडर। अर्निंग्स दिया हुआ तो मैंने अर्निंग आफ्टर टैक्स यहाँ लिखा बारह सौ और चार सौ। इसके अलावा नंबर ऑफ शेयर्स भी दिया है तो ईपीएस निकाल लिया भाई, प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है तो एमपीएस निकाल लिया, इसका भी। अब देखो शब्द क्या लिखे रहेंगे, शब्द determine the maximum exchange ratio acceptable, ये शब्द लिखा रहेगा acceptable to the share holder of ABC limited, और साथ में प्राइस अर्निंग रेशियो भी वो चेंज करके बता दे। दैट्स इट। अगर ये शब्द लिखे रहे तो आपको निकालना पड़ेगा मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो, और किसके एंगल से बात पूछ रहा है, मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो मतलब परचेसिंग कंपनी के एंगल से। तो बारह सौ प्लस चार सौ, सर कहाँ से आया है ये, है ना भैया, बारह सौ प्लस चार सौ और नंबर ऑफ शेयर चार सौ प्लस दो सौ एक्स, दो सौ x into price earning ratio कितना है आठ, इज इक्वल टू कितना होना चाहिए चौबीस। चौबीस रुपये क्या है बताया ना भाई, हाँ ना सर ये चौबीस, एक्स का निकाल लेना और एक्स कितना आ गया point six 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 seven is to one. ऐसे किसके एंगल से बात हो गई, ऐसे ही परचेसिंग कंपनी के एंगल से क्या मानेंगे, मांगेगा वो मिनिमम एक्सचेंज रेशियो। प्राइस क्या है चौदह, चौदह रुपए से इक्विवेलेंट एमपीएस फोर्टीन से कम नहीं होना। इक्वेशन वही बनाया, बस यहाँ प्राइस अर्निंग रेशियो टेन बोला था शायद क्वेश्चन, हाँ सर टेन बोला है, टेन बोला है तो टेन लिखा, और सर उसके बाद आंसर कितना आ जाएगा, फिर तो कर ही लोगे इसको solve, point six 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 seven is to one जाएगा। हाँ बोलो। क्वेश्चन नंबर सेवन चाहो तो कर लेना, चाहो तो होमवर्क। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, हालाँकि टी वाई के एट लिखा है, कर लोगे, इसमें भी वही मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो मांगा है, जहाँ भी मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो एक्सेप्टेबल शब्द लिखा रहेगा ना, आपको वैसे ही करना। अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज देख लेना भाई। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में बच्चे कंफ्यूज हो गए थे, इसलिए मैंने डिस्कस किया था। यहाँ मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो शब्द लिखा है, लेकिन उसके आगे भी तो पढ़ो। अगर यहीं छोड़ देता तो मैं वही इक्वेशन लगा देता, लेकिन बोले विदाउट डाइल्यूशन ऑफ ईपीएस, मतलब वो कहना चाहता आप ईपीएस के बेसिस पे निकालिए। जब भी इसके आगे अगर शब्द जुड़ गया विदाउट डाइल्यूशन ऑफ ईपीएस या विदाउट डाइल्यूशन ऑफ एमपीएस, तो इसका मतलब यहाँ एमपीएस के बेसिस पे निकालना पड़ेगा। ठीक है, इसमें कंफ्यूजन है, ये नॉर्मल क्वेश्चन। Question number six, एक सेकेंड, चलो तो देखिए ये क्वेश्चन, यस सी लिमिटेड एमटीपी में आया था अप्रैल 2021 में। अच्छा क्वेश्चन है एक्चुअली। लिखा C limited and P limited both company operating in the same industry, ठीक है भाई। Decided to merge and form a new entity जिसका नाम है एस लिमिटेड। दिक्कत यही है, हमको ऐसा लग रहा है कि यार एस लिमिटेड एक नई कंपनी बन रही है, it mean C limited P limited दोनों मर्ज हो रहा है, यहाँ से ऐसा लग रहा है, पर आगे क्या बोला देखना पड़ेगा। रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन दे रखा है, ठीक है। सी लिमिटेड और पी लिमिटेड का अर्निंग आफ्टर टैक्स दिया हुआ, नंबर ऑफ शेयर्स दिया, प्राइस अर्निंग रेशियो दिया, तो एमपीएस तो निकल ही जाएगा। अर्निंग आफ्टर टैक्स है, ईपीएस आया, प्राइस अर्निंग रेशियो तो एमपीएस आ गया। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? नहीं। क्या लिखा है? The merger will be affected by means of stock swap, swap ratio. तीन शेयर इश्यू कर रहे हैं हम सी लिमिटेड के, एक शेयर पी लिमिटेड के बदले में, मतलब सीधी सी बात है ये परचेसिंग कंपनी हो गया या वेंडर कंपनी हो गया। कितने शेयर्स इश्यू किए जा रहे हैं? तीन। कितने के बदले में? एक के बदले में, ठीक है sir. After the merger it is expected that due to synergy annual earning are expected to be 8% higher than sum of the earning of two companies. कुछ करना नहीं है, अर्निंग को ऐड कर देना है और बोल रहा है कि वो 8% से बढ़ जाएगा मर्जर के बाद, एनर्जी है, ठीक है। Further it is expected that price earning ratio of S limited, जो प्राइस अर्निंग रेशियो रहेगा बोले नई कंपनी का, वो आप एवरेज प्राइस अर्निंग रेशियो ले लेना दोनों कंपनी का, मतलब सर इसका एवरेज कर देंगे प्लस टू नाइन ले लेना price earning. Evaluate the extent to which shareholder of P Limited will be benefited per share from the proposed merger. बोले बेनिफिशियल है कि नहीं है सर? करना क्या है? करना कुछ नहीं है, प्राइस अर्निंग रेशियो बोला है लेने के लिए, मतलब वो पोस्ट मर्जर एमपीएस पूछ रहा होगा। निकाले सर, अर्निंग ऐड कर देंगे दोनों का। सबसे पहले number of shares to be issued निकालिए तो टोटल आ गया 3000। अर्निंग को ऐड किया, 8% से बढ़ा दिया और टोटल नंबर ऑफ शेयर्स तो ये आ गया हमारा पोस्ट मर्जर ईपीएस। मल्टीप्लाई किया नाइन से, नाइन से तो ये आ गया पोस्ट मर्जर एमपीएस। अब, अब, अब किसका, किसके फायदे की बात किया? पी लिमिटेड को फायदा हो रहा है, ये है पी लिमिटेड। तो पी लिमिटेड का मर्जर से पहले एमपीएस कितना था? 58, और मर्जर के बाद एमपीएस कितना होगा? तो जो आया है उसको शेयर एक्सचेंज रेशियो से मल्टीप्लाई कर देना, और शेयर एक्सचेंज रेशियो है थ्री टू वन, थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया। तो क्या ये गेन है? ठीक है, अच्छा क्वेश्चन।
ओके, क्वेश्चन नंबर नाइन, हालाँकि टी वाई के ट्वेंटी फोर है पर क्वेश्चन में कुछ ऐसा नहीं है जो समझाने लायक है, तो ये तो होमवर्क दे दिया था मैंने समझा कर, ठीक है सर कर लोगे इसको, इसमें ज़्यादा दिक्कत होगी नहीं, मैंने करवाया नहीं मतलब। अब बात आती है डी मर्जर की, कितना पेजेस बाकी है, टोटल 160 पेज है, उसमें से 161 पेजेस है, उसमें से 100 पेजेस का हमने रिवीजन कर चुके हैं, 60 पेजेस बचे हुए अप्रोक्स, तो एक घंटा और लगेगा। और मुझे ऐसा लग रहा है कि एफिशिएंसी के हिसाब से मुझे ये पार्ट नंबर टू में करवाना है, जो कि कल मॉर्निंग तक अपलोड हो जाए। मॉर्निंग मतलब दस ग्यारह, ग्यारह बजे तक अपलोड हो जाएगा कल। आज मैं क्लास को यहीं ओवर करूंगा। मर्जर हमारा ख़त्म हो चुका है, मर्जर का मतलब ये, तो आगे आने वाली क्लास में डी मर्जर हो गया और कुछ स्पेशल क्वेश्चन हो, तो वो पार्ट नंबर टू ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पार्ट नंबर वन के पे। पार्ट नंबर वन में से बेसिक्स किया है और दो घंटे से ज़्यादा आप रिवीजन वीडियो देख भी नहीं पाओगे। ओके, जितने क्वेश्चन मैंने करवाया हूँ कर लेना, कल ग्यारह बजे से पहले पहले हम पार्ट नंबर टू भी अपलोड कर। So much, bye bye.